सत्गुर्देवी जय है सवह सं शेप्रारिशन अबी सवतन पर आरव रहा है किर्प्या शुंख स सथर पर यह मैं कि Everywhere पूर्ग imperat मौनो करके शर्धा से सजीए प्रमेश्वर् इंड प्रमेश्वर की प्यारी आत्मा प्मर्ण वेधन सत्संग प्रार्म हो रहा है किर्पया सत्संग सत्ल परस्यानती पुर्ग विराजमानों करके सर्धा से सत्संग सुनें सत्संग जब लग गुरू मिले न साचा तब लग गुरू करो दस पाचा क्या गुरू बदल सकते हैं? क्या गुरू बदलने से पाप लगता है? आध्यात्म के इस मैदान में आखिर सही गुरू काउन है? गीता जी में वर्णित तत्वदर्शी संथ काउन है? इन सभी प्रश्नों के उत्तर जानने के लिए अवश्य सुनिये जगत गुरू तत्वदर्शी संथ राम पाल जी महराज के मंगल प्रवचन मथुरा की पावन भूमी पर जन्म लेने वाले और व्रिंदावन की गलियों में माखन चोर के नाम से प्रसिद्ध भगवान श्री कृष्न का जनमोत्सव यानी जनमाश्टमी कृष्न भक्तों के लिए सबसे महत्वपूर्ण पर्व है हर वर्ष भाद्रपद मास के कृष्न पक्ष की अश्टमी तिथी को यह पर्व पूरे देश में बड़े ही हर्ष और भक्ती भाव से मनाया जाता है इस दिन भक्तगण भगवान श्री कृष्न की कृपा और पुन्य प्राप्ती के लिए व्रत रखते हैं पूरी रात जागरण करते हैं भक्ती गीतों में तल्लीन हो जाते हैं और श्री कृष्न की मूर्तियों का विधिपूर्वक अभिशेक कर उनकी आराधना करते हैं लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि ये धार्मिक क्रियाएं वास्तव में हमें भगवान श्रीकृष्ण की क्रिपा और वास्तविक लाब दिला सकती हैं या नहीं? क्या ये भक्ती क्रियाएं शास्त्रों द्वारा प्रमानित हैं या फिर ये सिर्फ परंपरा का हिस्सा है? गीता की अनुसार कोई और शक्ती भी है जो साधक को पूर्ण लाभ और मोक्ष प्रदान कर सकती है अगर ऐसा है तो वह शक्ती कौन सी है और आखिर वे कौन से मंत्र हैं जो सच्चे लाभ और मोक्ष की प्राप्ति का मार्ग दिखाते हैं तो दर्शकों आज के इस special episode में हम ज प्रमात्मा की प्राप्ति करा सकते हैं सवाल नंबर एक जनमाष्टमी का पावन पर्व क्यों मनाया जाता है इस दिन उपवास मूर्ति पूजा दही हंडी भजन कीर्तन और जहांकी निकालने जैसी धार्मिक क्रियाएं क्या शास्त्रों द्वारा प्रमानित हैं इन सभी अ अथुरा के कारागार में हुआ था जब उनके माता-पिता वासुदेव और देवकी कंस के अत्याचार से पीडित थे भगवान कृष्ण वासुदेव और देवकी की आठवीय संतान थे और ऐसा कहा जाता है कि भगवान विश्णू ने कंस का विनाश और धर्म की पुनरस् क्रिश्न जन्मोट्सव के इस अवसर पर जांकियां सजाई जाती हैं और कई स्थानों पर क्रिश्न लल्ला की याद में दही हांडी का आयोजन भी किया जाता है। हालां कि कुछ क्षणों की खुशी उच्सव मनाकर प्राप्त हो सकती है। लेकिन आध्यात्मिक या स्थाई सांसारिक लाब से ये कोसों दूर हैं। वरत रखने की भी गीता जी में सपश्ट मना ही है। जिससे साधक को किसी प्रकार का विशेश लाभ प्राप्त नहीं इसके लिए देखिए श्रीमत भगवद गीता। और ने बिलकुल ने खाने वाले का। यानि ने तो अब ये एकांतम है ना। ये देखो। ने अती असनत तु योग अस्ती चैने एकांतम अनसत ने अनसत यानि अर्चे एकांतम। अब एकांतम कार्थिनों ने कठा कर दिया, बिलकुल कर दिया। अब एकांतम माने एकांत सथान पर भी बैठने वाले का योग पूर्ण नहीं होता। ने गणा खाने वाले का और ने बिलकुल ने खाने वाले का ने तो अधिक खाने वाले का ये ये योग सफल होता है। अब यहां अपने आप कह रहा है कि ना तो अधिक खाने वाले का, ना बिलकुल ना खाना, यानि वरत रखने वाले का, एक आंतम मन एक सथान पर बैठ कर साधना करने वाले का, ना गणाद जागने वाले का, ना जादा सोने वाले का, यो योग सफल नहीं होता। तो प्रमात्मा अपने सभसम वेद में कहते हैं, पर्थम अंजल सैयम राखे, योग युगत सभसत गुरु भाखे, पर्थम खाने पर सैयम करे, अंजल पर सैयम, यानि अधिक नहीं खाऊ है, थोड़ा खाऊ है, वरत नहीं रखने को कहा, कम खाऊ है, इतना नहीं खाऊ है, दड़ी पका खाले, फिर अंगड़ाई टू टॉल साजा, पड़के सोजा जमाई आई आओं, और इतना भी कम नहीं खाऊ है, कि आदमी कति, नो कमर्टेडी हो जाए, फिर भूख लागए, कतर कतर उपकाल जाकरें, जाद ध्यान भूख पर करें, बग्ती कैसे होगी उसकी, अनजल सैयम रख़ए, यानि सैयम रख़ए अपना बोजन के ऊपर, अलपहार करें, इतना कम भी नहीं करें, कि बिलकुल आंतमुस जया, पर ज्यादा भी नहीं करें, कि आलस और जमाई दुखी करें, सैयम से खाऊ है, और फिर नाम उठत, नाम बैठत, नाम सोवत जागवे, नाम खाते, नाम पीते, नाम सेती लागवे, नाम उठत, नाम बैठत, शुत्या उठत, आख खुल जा, प्रमातमा का मंतर करें, दो चार जिसे भी समय मिले, और फिर चलते चलते बगवान नहीं याद करें, खाना ख प्रोटी प्रोट से इतने पांचार मंत्रां का जोटा मार दे। नाम उठत नाम बैठत नाम सोत जागवे। सोने से पहले प्रभू को याद करके दस बीस मंतर जिशे बने स्वांस के सिमन करता करता सोजा। तो ऐसे हमने अपने अभ्यास को करना है, फिर सोपन में भी स्वांस सुमन चल पड़ेगा। सोपन में भी आपका सिमन शुरू हो जाएगा स्वांस का या मंतर बोलता रहेगा। तो वो भी आपके अकाउंट में लिखे जाएंगे। ऐसे हम भक्ती के दनी वो करके फिर प्रमात्मा प्राप्ति करेगे। इस दिन श्री कृष्ण जी की मूर्ती को स्नान कराया जाता है। नए कपड़े पहनाये जाते हैं और उन्हें भोजन भी अर्पित किया जाता है। कि मूर्ती पूजा केवल एक पारंपरिक्रिया है। अर्थात इसे करना व्यार्थ है। वास्तविक लाब मूर्ती पूजा से नहीं बलकि सही भक्ती विधी से होगा। पहले हमने हमारे को को किसी ने कुछ बगवान बता गिया। एक मिट्टी का रख दिया कोई खिलोना सा यह तरह बगवान हमने वह मान दिया। क्योंकि हमें प्रमात्मा की चाहती। आज भी है। अब जैसे मूर्ती रख दिए बगवान की श्रीकरसन जी की विष्णों जी की। तो हमने श्रीकार कर दिया। विष्णों जी की गुनगान उनने सुनाए हमें मान लिया। कहां से सुनाए उन्होंने विष्णु जी और गुन कहां से सुनाए विष्णु पुरान से विष्णु जी के शीव पुरान से शीव जी के तो पीसी ने बताया कि यह बगवान की मूर्ती है इसी की पूजा से तेरा मोक्स हो जागा हमने वो भी सुरू कर दिया यह भूल थी, यह गल्द था, मूर्ती बुरी नहीं, मूर्ती की पूजा गल्द है, मूर्ती का होना अनिवारिय है, मूर्ती से हमें प्रेणा मिलती है, जैसे हम किसी सूर्वीर की मूर्ती देखते हैं, चीतर देखते हैं, और उनके गुनों से हम प्रिचित होते ही हैं, तो ग के शेव की मूर्थि देखते हैं, आम का चीतर देखते हैं, आम की मूर्थी देखते हैं, तो हमारे अंदर उसके गुणों का घ्ञान होते ही, उसको पाने की भी इच्छा वल जाती है. तो ऐसे ही जो मूर्ती भगवान की विश्णु जी की शिव जी की किर्शन जी की राम जी की हम जिसकी पूजा करते थे वो पूजा नहीं करनी थी उसकी पूजा से हमें कोई लाव नहीं होना था मूर्ती की हमने उस मूर्ती वाले भगवान को पाना है उस मूर्ती वाले भगवान को पाने से हमें उसके गुनों का उन गुनों का गुन पराप्त होंगे उसे ला पराप्त होगा जैसे आम की मूर्ती है सेव की मूर्ती हमने उस मूर्ती की पूजा से कोई लाब नहीं होगा वो तो इतना ग्यान करा देगी कि ये सेव है, ये आम है, ये मीठा होता है, इसके ये गुन है अब मूर्ती वाले सेव को ढूंड़ना पड़ेगा, औरीजनल को तब हमारा पेट बढ़ेगा तो कभीर परमातमा जी मूर्ती के वरोधी नहीं थे मूर्ती पूजा के वरोधी थे, इन धिट लोगों ने हमें इतना रूड़ी वादी बना जिया, कि हम केवल मूर्ती की ही आउसी काग गंटी बंटी बजाक है, उसके तलक तलक लाक है, शंगार करण मना गिरन थे इतना उसके शंगार मन लाक है, इतना ठीक है खराब हो रही हो, तो पोचा मार जिया, पपड़ा साफ करके परनाम करा मूर्ती को, क्योंकि भगवान को, उस मूर्ती को परनाम कर, परमात्मा को परनाम होता है ये सर्ता हमारी बनती है, भाव बनता है लेकिन पूजा और सत्कार में अंतर होता है पूजा और सत्कार में बहुत अंतर होता है तो ऐसे हमने पूजा नहीं करनी सत्कार करने से हमारे अंदर वी नमरता बनी रहेगी भगवान सामने दिखाई दें जैसे मूरती है और सामने भगवान ही आ जाए तो हमारा ऐसे ही भाव रहे जैसे मूरती नहीं ये परमात्मा आखड़े हुए लेकिन लाब मिलेगा फगवान से ही वो मिलेगा कैसे परमात्मा उसके पाने की वे ओफ वर्सिफ गीता जी में बहुत अच्छी वर्नित है आईए अब देखते हैं अवित्र गीता जी में मनमुखी साधना के बारे क्या बताया गया है गीता जाय नमर सोला के सलोक नमर तेईस में कहा के सास्तर विदी को टाकर जो मनमाना आचन करते हैं देखिएगा गीता जाय नमर सोला के सलोक नमर तेईस में दिखाते हैं आपको तेईस और चौबीस में जीता जैनुबर सोला के स्लोक नुबर हम दिखाते हैं आपको तेईस में जो पुरुसास्त्र विधी को टाकर अपनी इच्छा से मनमाना अचन करता है वह ने सिद्धी को प्राप्त होता है ने प्रमगती को और ने सुख को ही अब चौबीस में बता है कि इस से तेरे लिए सोड में जाएगा चौबीस में सलो इस से तेरे लिए करते और करतेों की विस्था में कौन से करम करने थी हैं वक्ती के कौन से ना करने थी हैं सास्तर ही परमान है ऐसा जान कर तो सास्तर विधी से अनुसार नहीं हैं, उन्हें तुरंत त्याग देना चाहिए। भक्ति केवल शास्त्रों के अनुसार की जानी चाहिए। ताकि मानव जीवन सफल हो सके। और हम उन लाभों को प्राप्त कर सकें। जिनसे हम शास्त्र विरुद्ध साधना करके वंचित रह जाते हैं। हमें भ कि पूर्ण परमात्मा माता के गर्ब से जन्म नहीं लेते, बलकि वह शरीड शिशुरूप में प्रकट होता है और सशरीड चला जाता है। इसलिए श्री कृष्ण जी वास्तविक भगवान नहीं है। सवाल नंबर दो, कृष्ण जनमोत्सव के इस पावन अवसर पर पूजाना जाता है और भारतिय परमपरा में उनकी पूजा का विशेश महत्व है। जन्माष्टमी के दिन उनकी विशेश पूजा की जाती है और कृष्ण भक्त मानते हैं कि इस से उन्हें पापों से मुक्ती और दुखों से छुटकारा मिल सकता है। लेकिन सच्चाई यह है कि भगवान श्री कृष्ण ना तो अपने पापों का नाश कर सकते हैं और नहीं अपने भक्तों के पापों का क्योंकि… अनुमान जी की पूजा करते हैं जिस कारण से हमें यह सुक्ष हो रहे हैं। अब पता चला कि यह कुछ भी नहीं कर सकते हैं। यह अपने भी प्रहरब्द को अपने भी पाप कर्मों का नास नहीं कर सके भोगना ही पड़ा। जैसे बगवान श्री किरसन जी विश्ण जी क अवतार थे। बगवान श्री राम चंदर जी विश्ण की आत्मा थी और श्री करसन जी भी नारत जी ने सराप दे गया था विश्ण जी को क्योंकि वो वहा कराना चावा था और उसने बगवान विश्ण जी से हरी रूप मांग गया था विश्ण जी ने उसका बंदर का लगा दिया था जिससे वो अक्सुब्द हो गया और विश्णु जी को स्राप दे दिया था कि एक जीवन तु अपनी पत्नी के व्योग में बितावा गा और ऐसा ही हुआ श्री विश्णु जी श्री राम चंदर रूप में रादा दसरत के गरदन में हुआ करोड़ों व्यक्ती मारे गए सिता वहां से सैकुसर ले आए फिर कुछ ही वरसां के बाद किसी धोबी के व्यंग से टौंट करसने से सिता जी को गर से निकाल दिया आज एवन उनका मेल नहीं हुआ नारद के सरापत और इस बगवान की बिरन मेटी तो परमात्मा कहते हैं कभीर जी तुम कौन राम का जबते जापम अरता ते कटेना यती नूतापम और फिर स्री राम रूप में बाली मारा था सुग्रिव का भाई स्री राम जंदर जी ने दोखा दे के उसका भी परती फल बोगना बड़ा श्री करशन रूप में आवतरीत होके एक सिकारी ने स्री करशन जी के पैर में विसाक्त तीर मारा और स्री करशन जी की मर्ची होई वो सिकारी कौन था वो बाली वाली आत्मा थी तो यहां परमात्मा कहते हैं इच्छे लागया जाओं था मैं लोकवेद के साथ, रस्ते में सत्गुरु मिलगे, दीपक दे दिया हाथ. श्री कृष्ण में किसी के प्रारब्ध में परिवर्तन करने का भी सामर्थ नहीं है. सुनिए सच्चाई. हमें इन तीन तापों से भी प्रमात्मा मुक्त कर सकता है. तो ये सभी लक्षन प्रमात्मा में होते हैं. पर्थम लक्षन जो हमने लिया है, कि भगवान स्री कृस्चन ने मौर्धरज के पूतर, तामर्धरज को आरे से, एक आरी से दो फाड़ करवा के, उसके माता पिता से. क्योंकि पहले सादू संतों के विचारों आदेश का बहुत पालन करते थे, सरधालू वेक्ती होते थे, और वो समझते थे कि ना जाने किस बेश में भगवान ही आगया हो, इसलिए संत के आगया का वो पालन करते थे, उससमें संत लोग जो है, बड़े सिध्धी युक्त हो होती थी, शिध्धी क्या होती है कि इस वरी ये भगती से, परनेश्वर की भगती से, उन्होंने कुछ संग्रह कर ली होती है, पावर परमात्मा की ही पावर को संग्रह कर लेते हैं, जैसे इन्वर्टर होते हैं, इन्वर्टर चार्ज कर दिये जाते हैं, तो उनकी बैटरी चारद हो जाती है को समय के लिए बहुत कारिये काम चलाओ कर देते हैं तो वो पावर है कहां से ग्रेंड की उसने थर्मल प्लांट से तो एक इन्वर्टर थर्मल प्लांट जितना कारिये नहीं कर सकता इतने एक समता उसकी नहीं हो सकती तो जितने भी रिशी, महरिशी जिन में सिधियां थी जिन्होंने सातों समंदरों को पी लिया फिर वापे छोड़ दिया जिन्होंने पहाड उठा लिये आकास में उड़ गए ये इन्वर्टर थे और जैसे स्रीकरसन जी नितामर दोज को जीवित कर दिया सुदामा जी का महल बना दिया ये स्रीकरसन तक भी इन्वर्टर थे वो थर्मन प्लांट नहीं थे अब ये एक वार ये बात जो दास ने कही है तो ये बड़ी खटकेगी उस विक्ती को जिसने आज तक ये तत्व ग्यान नहीं सुना और लोक वेद से वो रंगा गया है लोक वेद किसे कहते हैं जो दंट कथा होती है सुना सनवाय ग्यान अक्सेत्री ग्यान एक दूसरे से सुना हुआ ग्यान उसको लोक वेद कहते है पुनातमाओ श्रीकरसन जी और अरजुन मौर्धवज राजा के घर चले गए है एक साधू रूप बनाग है उस दिन मौर्धवज अपने पूतर तामर्धवज को रज अभी सेक कर रहा था और साधू संतों के वहां आगमन को बहुत सुब मानते हैं इसे सुबाउसर पर उनका आसिरवाद पराप्त करते हैं उनका आसिरवाद पराप्त करने के लिए उनकी परतेक आग्या का पालन करते हैं उनकी सेवा सुस्वा करते हैं जिस से वो परसंद हो जाए है उनको परसंद करने की हर संभाव कोशिस की जाती तो श्री किर्शन जी ने एक माया से अपनी शिद्धी से एक सिंग बना लिया, सेर बना लिया और दोनों पहुंच गे राजा मुर्दोज के बाग में जब राजा को पता चला के साथ उसंत आए हैं उनको संदेशा भिजवाया कि आओ महराज भोजन पाओ लेकिन श्री किर्शन जी ने कहा कि राजा स्वयम मुझे हमें आमंत्रित करने आएगा तो हम परवेश करेंगे उसकी घर पर राजा को पता चला मुर्दोज तुरंद चल पड़ा नंगे पैरों और भगवान शे अर्ज की गर पे ले आए गर पे विराज़वान हो जाने के उपरांट आसन दिये और कहा भगवन भोजन पाओ श्री किर्शन जी जो सादू रूप में थे पैचान नहीं पाए थे मौर्दोज उनको संत मान रहे थे जो आग्या महात्मा तो श्री किर्शन जी ने कहा कि मौर्दोज पहले हमारे सिंग को भोजन खिलाओ शेर को जो आग्या महाराज मौर्दोज ने कहा श्री करशंजी साधू रूप में श्री करशंजी ने कहा कि बात सुनो ये सेर जो है ये सिंग किसी पसू पकसी का मास आहर नहीं करता ये नर्भकसी है ये मनुष का मास चाहिए कि जो आग्या महाराज मौर्धोज ने कहा फिर स्री करस्टन जी ने कहा कि कहीं कोई पलेदार को पकड़ जागा है उसका मास नहीं खाएगा ये मास खाएगा तुम्हारे एक परिवार के सदस्य का तब मौर धवज ने कहा जो आग्या माराज कि जाओ फिर करो त्यार अब मौर धवज ने तामर धवज और रानी से कहा कि सादू मात्मा आए है उनकी कंडिशन है कि उस पहले सिंग को भोजन कराना है और सिर्फ मास मनुष का खाएगा और यहां तक भी उन्होंने कह दिया है कि ये मास आपके घर के सदस्य का ही खाएगा मौर धवज जी ने कहा कि देखो पूत्र स्याना हो गया युवा हो गया है राज अभी से कभी इसको कर देते हैं यह अपना राज समभालेगा तुम मा और पूत्र दोनों राज करना और मेरा काम पूरा हो चुक है और मैं सादूों के सिंग का भोदन बन जाता हूँ तब राजी ने कहा देखो मैं पती भृटाष्ट्री हो और पती भृटाष्ट्री से पहले उसका पति ये दी मर्तु को प्राफ्ट हो जाता है तो उसका जीवन ना रखता है मैं नहीं जी सकती और मेरा काम क्या था मेरा काम था आपका वन्स चलाना आपका वन्स चल गया अब मेरा क्या काम रह गया है लड़के का व्या कर लेना दोनों पता पुतर अपना कारिय कर राजे संभालो बच्चा आयाना है ये राज काज को ढंक से नहीं समझ पाएगा आप इनकी हेलप करते रहना और मुझे मास मुझे आहर बनने दो सिंग का तब लड़का कहता है तामर्दोर्ज के माता पिता मैं माता पिता के रिण से मुक्त नहीं हो पाया हूँ अभी तक तो मेरी आपने सेवा ही सेवा की है मैं तो आपकी कुछ सेवा करनी सका इसलिए मैं सिंग का आहर बनूगा आप मुझे पित्तर नन से मुक्त होने दीजी अब वहाँ बगवान सिरी करसन सेदो साधू रूप में बैठी थे उनसे आकर कहा उन्होंने सारी कहानी फिर दुबारा दो रही और कहा भगवान आप ही फैसला कर दो तब सिरी करसन साधू बेस में बराजमान सिरी करसन जी ने कहा कि राज़ा और राणी यानि अपने पुतर तामर धोज को आरे से दो फाड़ करें और तुमारे पुतर का मास ये सेर खाओगा सिंग खाओगा जो आ गया आ रहा उठा लिया एक तरफ मा खड़ी होगी एक तरफ पिता अर लड़का लिया बिठा और एक बात और कही कि ये थी किसी के भी तुमारे आंसों आ गए तीनों में से सिंग बोजन नहीं करेगा अगदी जैत जो आगया आपकी तो जब वो चीरने लगे कहा कि इसको दोफाड कर दो बाया लेप्ट जो है पार्ट ओफ बोडी बाया हिस्सा सरीर का सेर नहीं खाओगा ये आपवीतर है केवल दाया हिस्सा ही खाएगा बाया को फैक देना दाया को उठा कर पकाओ पकाना है ये बात सुनकर के उसमें आरा चल रहा था तामर दोच की आँखों में आसू आ गए तो स्री किरसन जी सादो वेस में थे उठकर चल पड़े के तुम तो रो पड़े भाई तुम्हारा सही प्यार नहीं प्रभू मैं तुम्हारा कच्चा प्रेम है ये मास नहीं खाएगा तब तक तामर दोच मर चुका था अब मोर दोच कहता है कि है बगवन बालक था इसको समझ नहीं थी मुझे चीर लो मैं नहीं रोऊंगा तबरानी कहती है आप रूठको मत जाओ मुझे आहर बना लो हम नहीं रोएंगे बालक था इस बात से वो बड़ा परसन हुआ श्रीकर संजी साधुरूप में वापस आकर बैठ गया और लड़के को जीवित कर दिया तब लड़का जीवित हो गया तामर धोज ने कहा कि परब्रू मैं रोया इसलिए था मैं कोई इसलिए ने रोया था कि मेरी जान जा रही है मैं इसलिए रोया था कि मैं इतना नीच विक्ती हूँ कि मैं मेरा आदा ही बोड़ी आदा ही स्रीराब के काम आया मैं ते इसलिए रो रहा था अब उसको जीवित कर दिया अपने आत्माओं इन कथाओं से हमने बहुत कुछ सीखना होता है अब ये तो कुर्बानिया की मौर धवजी ने स्रीकरसन जी के लिए एक प्रम संथ पूर्ण प्रमातमा मानकर अब उनका कोई से का कल्लाण नहीं हो सकता था ना स्रीकरसन का कल्लाण हुआ ना स्रीकरसन उनका कल्लाण कर सकते थे लड़के को जीवित करदेना इन परवों में God power notty है जैसे inverter वाली है एक इंवर्टर की अक्सर्मता होती है मुखेवल दो बल्लों भी जगा सकता है एक inverter की ऐसी अक्सर्मता होती है कि वो skuler भी चला जे, दो तिन बल्लों भी चला जे, और कोई चोटी मोटर भी चला जे, आद दे उसकोर की, लेकिन फिर भी वो अक्षमता उसकी complete नहीं, पूर्र नहीं होती, प्रियापत नहीं है, और thermal plant से three phase की light चला जे, ढूंडा ठा जे ते दस उसकोर की मोटर हो, और पूरे पंडार ने चमका जे, तो ऐसे अंतर है इन गवानों में, अब यहाँ आप जी के लिए इसका एक निसकर्ष निकाला है, प्रमिश्वर कबीर जी ने, कहते हैं, महिमा की जए संत की, तनमन दनसब दे, शिरमंग टाडा नहीं मौर्दवज लख ले, कि संत जप्रम संत तुन्हें मिल जावा उस समय, उस संत की इतनी आदर सथकार और अग्या का पालन करना, यदि सिर्व भी मंगए नाटना नहीं, शिर्व मंगए टाला नहीं, मौर्दवज लख ले, मौर्दवज को देख लो, पुन्हात्माओ, अब अकाल गिर गया साथ उस संतों का, इस कलियों के इस पेरियड में, ये नकली, पाखंडी और डौंगी, इनका सथकार हो गया, और इन्हीं का बोलबाला हो रहा है, इन्होंने बठा बठा जिया बगती का, और भाव खत्म कर जिया बगतों का, अपने अत्मों, इस लक्सन से हमने स्रीकरसंद जी को परमेश मरमान रख्या था, कि उन्होंने मौरदबज के पूतर तामरदबज को आरे से दो फाड़ करवा गया, जीवित कर दिया, यही स्रीकरसंद जी, अपने सगे बांजे, अभी मन्यों को जीवित नहीं कर सके, जो मा भारत के युद्ध में, चक्कर वहू के अंदर, मर्टू को प्राफ्ट हो गया था, सुब्दरा रो रही थी दो, स्रीकरसंद जी की बहन थी, अरदुन के ब्याई थी, सुब्दरा पुतर था अभी मन्यों, पांचो पांडो रो रही थे, सुब्दरा रो रही थी, स्रीकरसंद रो रहा था, और पांडों का कुल नास हो रहा था, स्रीकरसंद जीवित नहीं कर सके, वहां तो पंगा पादिया जाक है, खुझ जरुआ के जीवित कर दिया लड़का मौरदोज का पुतर, और वहां सुब्दरा पुतर को स्रीकरसंद जीवित नहीं कर सके, तो प्रमेश्वर कबीर जी ने, ये बताई है भिन्ता, के श्रीकरसंद जी उर्फ विष्णु जी, श्रीकरसंद जी विष्णु जी समझो, विष्णु जी के अवतार, उन्हें की आत्मा यहां देवगी की गर्व से उठपन हुई थी, और ये केवल चैर मुझा के, और सोला कला के भगवान हैं, इनके जो पिताजी हैं वो ब्रहम है, शर्परुस भी इसे कहते हैं, वो एक हजार बुजा का भगवान है और उसकी एक हजार ही कलाए है, तो इस परकार इनकी हॉरस पाउर समझो, ये हॉरस पाउर हैं, ये 16 और्सपोर के हैं इनका पता 1000 और्सपोर का है और अक्सरपुरुष है वो 10,000 और्सपोर का है और ये परम अक्सरपुरुष सच्च पुरुष ये इसकी और्सपावरों की कोई गिंती कोई ना असौंख अनलिम्टिट तो जो कारिये पूर्ण प्रमात्मा कर सकता है ये अपूर्ण भगवान नहीं कर सकते उपरोक्त विवरणों से यह सपष्ट है कि भगवान श्री कृष्ण प्रारब्ध में लिखे पापों का नाश नहीं कर सकते यहां तक कि भगवान विश्णू अपने प्रारब्ध को भी नहीं मिटा सकते सवाल नमबर तीन हम सभी का मानना है कि महाभारत के दौरान श्रीकृष्ण ने अरजुन को गीता का ज्यानों पदेश दिया था लेकिन गीता अध्याय ग्यारह श्लोक 32 में श्रीकृष्ण ने क्यों कहा कि मैं बड़ा हुआ काल हूँ अब प्रावरित्त हुआ हूँ यह काल कौन है और वास्तविक गीता ज्यान दाता कौन है पूरा हिंदू समाज इस सत्य से अंजान है कि गीता का ज्यान श्रीकृष्ण जी ने नहीं बलकि काल ब्रह्म ने दिया था काल ब्रह्म ने श्रीकृष्ण जी के अंदर प्रेतवत प्रवेश कर गीता का उपदेश दिया था इतना ही नहीं गीता जी के कई श्लोकों में इस तथ्य की पुष्टी भी की गई है दर्शकों, प्रथम तो गीता ग्यान दाता, गीता अध्याय चार श्लोक पांच में कहता है कि मेरे और तेरे बहुत से जन्म हो चुके हैं, उन सबको तू नहीं जानता, किन्तु मैं जानता हूं और फिर गीता अध्याय दस श्लोक 2 में कहता है कि मेरी उत्पति को न देवता लोग जानते हैं और न महर्शिजन ही जानते हैं क्योंकि मैं सब प्रकार से देवताओं का और महर्शियों का भी आदिकारण हूँ जबकि हम सभी श्रीकृष्ण की जन्म और मृत्यू से अच्छ अर्जुन के साथ हुआ था तो क्या कोई व्यक्ति अपने साले को नहीं पहचानेगा जिससे यह स्पष्ठ होता है कि गीता का ज्यान देने वाले श्रीकृष्ण नहीं थे बलकि कोई और था जिसने गीता अध्याय 11 श्लोक 32 में स्वयं कहा है कि लोकों का नाश करने वाला बड़ा हुआ काल इस समय इन लोकों को नश्ट करने के लिए प्रकट हुआ हूँ अब जरा स्वयं सोचिए क्या श्रीकृष्ण काल हो सकते हैं नहीं ना चलिए आपको इसे और स्पष्ट करते हैं उसके लिए देखिए संत रामपाल जी महाराज का यह आध्यात्मिक सत्सं पुनात्माओ अभी तक आप जिस से भी बात करते हो कि स्रीकीता जी काग्यान किसने बोला तरंट कहते हैं तपाक से कह देते हैं स्रीकर संधी ने बोला इसमें कोई दोराए नहीं है यह बिलकुल अग्यानी है इनको क्या है इंका पतानी किसी चीज़ का अब देखिए स्री किरसन जी ने कहा कि मैं तो गीता के बारे में जानता है नहीं मैंने के बोला था क्योंकि जैसे कोई प्रेत किसी में प्रवेश कर जाता है वो प्रेत बोलता है उसके निकलने के बाद फिर वो आत्मा को पता नहीं होता कि मैंने क्या बोला था और ही बताया करते हैं आपने ऐ तो ऐसे बोल रहा था तू ऐसे कह रहा था और वो बोल रहा था भूत तो ऐसे ये प्रेत्वत प्रवेश करके स्रीकर्शन जी में यो काल गीता का ग्यान बोल गया यह देखिएगा संक्सित महाबारत जीविती अखंड गीता प्रेश गोरुपुर से प्रकासित है व्यास जी वेद व्यास जी इसके राइटर है इसके 667 प्रष्ट पे इसके संपादक है जै दयाल गोयंद का जो गीता जी के अनुवादक भी है संपादक तथा संसोदक गीता प्रेश गोरुपुर गीता प्रेश गोरुपुर से प्रकासित और मुद्वित है इसके 667 प्रष्ट पर हम चलते हैं यह देखिएगा यह है 667 प्रष्ट श्री कर्ष्ट का अरदुन से सिद्ध महरसी और कश्चप का समवाद जनमेजे ने पूछा बर्मन सत्रों का ना सोने के बाद जब मातमा श्री कर्ष्ट और अरदुन सभा में बैठकर वारतालाब कर रहे थे उस समय उन में क्या क्या बात चीत हुई वैशम पायन जी कहते हैं राजन श्री कर्ष्ट के सहीत अरजुन ने जब अपने राज्जे का पूरा अधिकार प्राफ्ट कर लिया तो वे दिव सभा भावन में आनंद के साथ रहने लगे एक दिन सवजनों से घिरे हुए वे दोनों मित्र सविच्छा से घूमते घूमते सभा मंडब के ऐसे भाग में पहुँचे जो स्वरक के समान सुंदर था पांडो नंदन अरजुन श्री कर्ष्ट के साथ रहकर बहुत परशन थे उन्हें एक बार उस रमणिये सभा की ओर दिर्ष्टी डाल कर बगवान से ये वचन कहा देव की नंदन जब युद का अवसर उपस्ति था उसमें मुझे आपके मात्यम का ग्यान और इस वरिये सुरूप का दर सनवा था किन्तु केशव आपने सन्हेवस पहले मुझे जो ग्यान का उपदेश किया था वह सब इसमें बुधी के दोस से भूल गया है यानि जो गीता ग्यान सुना था युद के दोरान अब मैं भूल गया अरजुन बोल रहा है उन विशों को सुनने के लिए बारं बार मेरे मन में उतकंठा होती है कि वो ग्यान गीता वाला मुझे फिर सुना दे मैं सुनना चाहता हूं इदर आप जल्दी ही दौर का जाने वाले हैं अत्य पुने वह सब विशे मुझे सुना दीजिए पुने अत्माओ अरजुन बगवान श्री किर्शन जी से कह रहे हैं कि बगवान जो गीता जी का ग्यान आपने युद के दोरान सुनाया था उसको मैं भूल चुका हूँ और वही ग्यान मुझे फिर सुनाये मेरी बहुत परबल इच्छा है सुनने की अब श्री किर्शन जी क्या कहते हैं देखना इधर आप जल्दी ही दौर का जाने वाले हैं अत्य पुने वैसम भी से मुझे सुना दीजी अरजुन ने का अब वैसम पायन जी कह रहे हैं कि अरजुन के ऐसे कहने पर वक्ताओ मस्रेश्ट महातेजवी बगवान श्री किर्शन ने उन्हें गले से लगाकर इस पर कार उतर दिया श्री किर्शन बोले अरजुन उस समय मैंने तुम्हें अत्यंत गोपनिये विश्य का सरवन करा था अपने सरूप भूत धर्म सनातन पुरुशोतम ततव का परीचे दिया था और नित लोकों का भी वर्णन किया था किन्तु तुमने जो अपनी ना समझी के कारण उस उपदेश को याद नहीं रखा यह जानकर मुझे बड़ा खेद हुआ है उन बातों का अब पूरा पूरा समर्ण होना संभव नहीं जान पड़ता पांडो नंदन निश्चे ही तुम बड़े सरदाहीन हो तुम्हारी बुधी अच्छी नहीं जान पड़ती अब मेरे लिए उस उपदेश को जो का तुम दुरहा देना कठीन है क्योंकि उस समें योग युक्त होकर मैंने परमातम ततवका वरनन किया था पुन्यातमो अब शिरी किरसंजी अरजुन पर तो डाट मार रहे हैं दमका रहे हैं के तुम बड़ा सरदाहीन है तेरी बुधी अच्छी नहीं है तुने याद को नहीं रखा गीता जी के ग्यान को और सुम कह रहे हैं अब मुझे वो पूरा पूरा फिर याद नहीं आ सकता कोई बात होई या इसे सिदे शिरी करसंजी ने कहए कावे नहीं पता था कि गीता में मनें बोला क्या है पुनातमाओ अब ये दास सत्संकराज इस विशे पर और आप सुन रहे हो जो पर्थम बार इस ग्यान को सुनेगा उसको बीस परतिस्ट याद रहेगा मुश्कल से और मैं वक्ता हूँ अपनी होस में बोल रहा हूँ तो मुझे कभी सुन लेना उसी समय सुना दूँगा क्योंकि मैं अपने होस में बोल रहा हूँ और आप मुझे पूछो कि वह सुनाना वह विस है जो उस दिन सुनाया था और मैं को हूँ तो मने याद को नहीं रखा मुझे याद नहीं इससे सिद्ध है कि मैंने बोला ही नहीं यानि किसी और कोई भूत बोल गया मेरे अंदर आकर कितब मैं ऐसे बात यह कह सकता हूँ तो ऐसे ही स्री किरसंद जी में काल बोल रहा था ये काल कौन है ये 21 बिर्मांड का स्वामी है बिर्माविशनुमहिस का पिता है दुर्गा इसकी पतनी है बिर्माविशनुमहिस की माता दुर्गा है ये काल जो है इसने गिता जी अज़ाय नमबर चारके सलोक नमबर पांच और नौ में ये सफ़श किया है कि अरदुम तेरे और मेरे बहुत जनम हो चुके तू जानता है मैरे जनम और करम अलोकिक है दिव्य है अब कैसे करम दिव्य है आब जैसे स्री किरसन में प्रवेश करके भूद की तरह प्रेत की तरह अपना उलो स्था कर गया नास करवा दिया और जननाट ए किरसन नटे मना करें कि हम नहीं करते हैं से युदना पहले करसंजी भी मना करें थे कि नहीं ऐसा दूलब नहीं करना चाहिए और यहां तक परती गया कर लिती इस महातमा ने श्री करसंजी ने कि मैं युद्ध नहीं करूँगा हथियार भी नहीं उठाऊँगा क्यों युद्ध नहीं चाहते थे वो अपड़े सांथ परिये महापुरूष थे सतोगुन भगवान है लेकिन काल ने उसमें परवेश किया और अरदुन को ड्राया भेंकर रूप दिखा करके डरते अरदुन ने सुभी करती जैजी खाम है आप से सहमत हूँ और युद करूँगा उसमें जान लिया कि एक बार फिर ये विराट रूप दिखा जिया तरहा क्लेजा फट जागा इसलिए युद करना ही उसमें अपना हित समझा तो अभी आपको जिखाते हैं इसके जनम और करम कैसे अलोकिक है ये करम कैसे अलोकिक करता है देखिएगा श्री विष्णु पुराण गीता प्रेश गोरकपुर से परकासित इसके सब्पादक कौन है अनुवादक है श्री मुनिलाल गुप्त और परकासक गीता प्रेश गोरकपुर और मुदरक भी यही है परकासक भी यही है अब देखना इसके 233 प्रिश्ट पे यह चतूरत अंस अध्याय नंबर दो प्रिश्ट नंबर 233 पे यह नीचे आईएगा यह सलोक नंबर 22 से लेकर 26 तक हम पड़ेंगे पूर्वे काल में तरिता युग में एक बार अतिस भीष्ण देव असुर संग्राम हुआ देवताओं और राक्षसों का युद्ध हुआ उसमें महा बल्वान डत्यग्ण से प्राजित हुए देवताओं ने भगवान विष्णों की अराधना की अब इन देवताओं ने अराधना तक की विष्णों की और आगया युग काल विष्णों रूप दार्ण करके ये कहता ने चुतर वो जरूप भी बड़ी मुश्कल से अपनी करपा से किसी किसी को दिखाता हूँ तब आदी अनंत सुन असेश जगत पती पालक श्री नाराण ने देवताओं से परसंद होकर कहा आप लोगों का जो कुछ भी अभिस्ट है वह मैंने जान लिया है उसके विष्ए में यह बात सुनिए राज डिसी ससाद का जो पुरंजे नामक पूतर है उस अक्सत्रिय सरेष्ट के सरीर में मैं अन्स मातर से अवस्य अवतीरन होकर यानि भूत की तरह परवेश करकर उन संपुन देतों का नास करूँगा अते तुम लोग पुरंजे को देतों के युद्वद के लिए त्यार करो यानि वहाँ पुरंजे को खड़ा कर लो युद्व में मैं उसमें परवेश करकर सब ना मार जूँगा अब जैसे सिरी करसन में आ का युद कराजिया कर संदीत नटने थे अर्जुन मना करने लगा तो सिरी करसन तो तुरुण कह देते चल वाई बहुत अच्छा नहीं लड़ते तो उसमें युद काल परवेश कर गया सिरी कर समें और वो अपना उलो सीधा करने के लिए उसको ड्रा दमका के और युद करवा गिया तो इस परकार ये कहता है कि मैं उनके अन्समातर से राजिर्शी ससाद का जो पुरिंजे नामक पूतर है उस अक्षत्रिय स्रेष्ट के स्रीर में अन्समातर से स्विम आवतीरण होकर उसमें परवेश करके उन संपुन देतों का नास करूंगा अता तुम लोग पुरिंजे को देतों के वद्द के लिए तियार करो और ये परमान और कमाल का है दो सो ब्यालिस प्रिष्ट पर यही तत्तूरत अन्स और अज़ाय नमर तीन स्री विश्वन उप्राण दो सो ब्यालिस प्रिष्ट नीचे आईएगा ये तीसरा अज़ाय है पूरुए काल में रसातल में पूरुए काल में रसातल में मौने नामक छै करोण गंद्रहु रहते थे उन्होंने समस्त नाग कुल के परधान परधान रतन और दिकार छिन लिये थे गंद्रहों के प्राकरम से अपमानित उन नागेश्वरों दोरा सतूती किये जाने पर उसके सर्वन करने से जिनकी विख्षित कमल सद्रिश आखें खुल गई हैं निंद्रा के अंत में जो जागे हुए उन जलसाई भगवान शर्वेश्वर को प्रणाम करके उन से नाग गंद्रे कहा यानि विश्णों रूप में आगया यू काल भगवन इन गंद्रहों से उत्पन हुआ हमारा भैकिस परकार सांत हो तब आदी अनंत रहित भगवान परशोतम ने अब ये वक्ता इस काल को कभी परशोतम करके कुछ भी कहा कुछ भी कहोई लेकिन ये काल के भी से जानकारी समझो अब आदी अन्त रहित बगवान पुर्शोतम ने कहा इस काल ने कहा विश्णु रूप में प्रगट होकर क्योंकि ये विश्णु प्राण चल रहा है यो नासव के पूत्र मान धाता का जो पुरुकुष नामक जो पूत्र है उसमें परविष्ठ होकर मैं भूत्र की तरह प्रविष्ठ करूँगा उसमें और उन संपुर्ण दुष्ठ गंद्रों का नास कर दूँगा यो नासव के पूत्र ग्यान दाता कह रहा है कि मेरे जनम और करम दिव हैं अब करम दिव ऐसे हैं कि ये स्वम किसी के सामने नहीं आता अभी आपने गीता जी दैर नमर साथ के स्लोक नमर 24 और 25 में आखों पढ़ा और दास्टे सुना और ये ऐसे करम करता है किसी दूसरे में परवेच करके और सब कुछ करना वो जाता है और स्वम किसी के समक्स अपने यिथार्त रूप पनी आता है ये कहता है चतुर भूद रूप में भी किसी पहां उगरा करका भेस काढ को ह्यास ना कुई जप ना तब से ना प्रिया से ना दान से यानि भले के लिए तो मैं किसे अंदर संदियो को ना आपनी मर्जी से किसे अंदर संदे जङो अननिन भगत ना अब जैसे देवताओं ने प्रार्थना की विश्म रूप में आ गया वो ना वेदों आदार थी ना किसी और यग याग किया उन्होंने शर्फ प्रार्थना करते रहे इसने नास करवाना ही था और करना ही था तो पहले तो कहता है उसमें ससाद के पुत्र पुरिंजय में प्रवेश करके राकसस मार दिये और इसमें पुरकुस्त में प्रवेश होका है और उनका गंदरों का नास कर गया श्वम प्रवेश करके ऐसे कहता है मेरे करम अलोकिक है अद्बूते हैं तुम नहीं जान सकते यहां ये बात कलियर होगी सफ़स्ट होगी कि शरी मद भगवत गीता जी का ग्यान शरी किरसंद ने नहीं बोला शरी किरसंद जी को तो ये मालूं भी नहीं कि मैंने गीता बोलते समय क्या कहा था अपने अत्मों ये एक तत्व ग्यान है ये पुवितर शरी मद भगवत गीता लगवग पांच जार वरस से पहले पच्पन सो वरस के आसपास इलिपी बद की गई थी और पुवितर हिंदु धर्म इसको शरुधारिय मानता है और बहुती उत्म सास्तर है लेकिन इसमें वास्तिवितर क्या है ये नहीं प्रीचित थे इसको नहीं जान सके और पुवितर अपने घर में औस दियों की बुक रखी है और वो बहुती अच्छी जानकारी है लेकिन हम समद्द नहीं सके उसकी अक्वेशन उसका अलग से बना लिया गल्थ उसको औस दियां त्यार करके हम विनास को प्राप्त होगे रोग नास नहीं हुआ तो अब इस दास के उपर किरपा की प्रमात्माने ये वही अनमोल सद्गरंथ शिरिमत भगुत गीता अपने पास है हम सभी सिक्षित है इस सिक्षित का अब हम लाब उठाएंगे और प्रमात्मा पाएंगे अपने अत्मों प्रमान के बिना आप नहीं मान सकते क्योंकि लोकवेद आप जी ने बहुत सुन रखा है और उस लोकवेद को जो अग्यान था अधूरा ग्यान था उसको हटाने के लिए उसका नाश करने के लिए ये तत्व ग्यान सुनाना पढ़ रहा है और साथ हमें ये परमान आपके समक्स परस्तूस करने पढ़ रहे है और फिर आप इस तत्व ग्यान को सविकार करके अपना कल्यान करा पाऊगे अब एक और पर्मान देते हैं माभारत में पर्मान है कि श्री किर्शन जी ने कौरवों की सभा में अपना विराट रूप दिखा था तो इससे भी आपको पर्मानित हो जाएगा यह देखिएगा शंक्षिप्त माभारत पर्थम खंड गीता प्रेश गोर्व पुर्शे परकासित है इसके वही संपादक हैं जैद्याल गोइंदका अनवादक, संसोदक और संपादक और गीता प्रेश गोर्व पुर्शे परकासित है यह देखिएगा गीता प्रेश गोर्व पुर्शे परकासित है और मुद्रित है इसके प्रिष्ट नमबर पानसो चुआलिस और पेंटालिस पर आपको दिखाते है ये है उद्धोग परव उद्धोग परव है दुर्योदन की कुमंतरना बगवान का विश्वरूप दर्शन और कौरो सबासे प्रस्थान ये पानसो तरतालिस प्रस्थे हम प्रादम करते हैं यहां से दुर्योदन की कुमंतरना बगवान का विश्वरूप दर्शन यानि विराट रूप दिखाना और कौरों की सबासे प्रस्थान ठीक है हम अपने काम की चीज़ पढ़ेंगे एर जादा किसे पढ़ना तो घर पे आपके और आवशे रखे होंगे ये पढ़ें पन सो चौर्श पे इसके बाद विदुर जी बोले दुर्योदन तुम मेरी बात सुनो देखो स्रीकर्शन को कैद करने का विचार नरकासुर ने भी किया था किन तू सब दानों के साथ मिलकर भी वह ऐसा नहीं कर सका फिर तुम इन्हें अपने बलबूते पर पकड़ने का साहस कैसे करते हो विदुर जी का वक्तव समाप्त होने पर भगवान श्रीकर्शन कहा दुर्योदन तुम जो अग्यान वस्त ये समझते हो कि मैं अकेला हूँ और मुझे दबा कर कैद करना चाहते हूँ सो सायद याद रखो समस्थ पांडो और वर्शनी तथा अंदकवंसिय यादो भी यहीं है वेही नहीं आदित्य रूद्र वश्व और शमस्थ महरी सीगन भी यहीं मौझूद है ऐसा कहकर सतु दमन श्रीकर्शन ने अठास किया तब तुरं थी उनके सब अंगों से बिजल सी कांती वाले अंगुष्ठा आकार सब देवता दिखाई देने लगे उनके ललाट देश में बर्मा वक्षतलन रूद्र बुजाओं में लोकपाल और मुख में अगनी देव थे आदित शाज्य वसू असुनिक माया जया थे यह सब उनके स्रीय से अभिन जान पड़ते थ श्रीक एरसन के इस बहंकर रूप को देखकर सब राजाओं ने वहवीत होकर नेतर मुद लिये कि अवल दुरनाचारिय विसम विदूर संजय और इसी लोग ही उसका दर्शन कर सके क्योंकि भगवान ने उन्हें दिवद्रिश्टी दे दी थी पुनातमाओ अभी तक आप जिससे भी बात करते हो किसी गीताजी का ग्यान किसने बोला तरंट कहते हैं तपाक से कहए देते हैं श्रीकर संजी ने बोला इसमें कोई दोराए नहीं है ये बिल्क। अग्यानी है इनको क्या हैं यह पटा नहीं किसी चीजिश का अब गीता जी अद्धाय नमबर 11 के स्लोक नमबर 47-47 में यदी सिरी करसंजी गीता बोल रहे होते ये सब्द नहीं कहते के अरदुन ये मेरा वास्तिविक विराट रूब आज से पहले तेरे से पहले किसी ने कभी नहीं देखा और नहीं आगे ये किसी यग से तप से जब से दान से धर्म से क्रिया से ये नहीं देखा जा सकता ना वेदों में वरनित विदी से भी नहीं देखा जा सकता इती सिधम की स्रीगीता जी का ग्यान नहीं बोला स्री करसंज बगवान ये तो काल ने बोला तो पुनात्माओ ये जितने भी हिंदू धर्म के ब्रामन गुरू रिषीम है, रिषी थे और वरतमान मैं है ये सभी अग्यानि थे ये धार्मिक टीचर कैलाते थे लेकिन अपने शलेबस से परीचित नहीं थे, जो टीचर अपने शलेबस से परीचित नहीं है अपने पाठे करम की पुर्ष्टकों में लिखे विवरन से परिचित नहीं है, तो टीचर विर्त है, वो ठीक नहीं, वो अज्धापक ठीक नहीं, वो विदार्चियों का नासिक है, उनके जीवन को विर्त कर रहा है, ठीक ऐसा ही आचरन, ऐसा ही विवहार, अभी तक के हिंदू गुरुओं का था रहा, अब इस दास आईए जानते हैं कि गीता जी के वास्तविक ज्ञानदाता ने अध्यात्म मार्ग की सची जानकारी प्राप्त करने के लिए किस तत्वदर्शी संत की शरण में जाने का निर्देश दिया है और उस संत की वास्तविक पहचान क्या है अब उसकी पहचान भी बताता है कि वो तत्वदर्शी संत होगा कैसा श्रीमत भगवत गीता जाय नंबर पंद्रा के सलोक नंबर एक में तत्वदर्शी संत की पहचान बताईए क्या बताया है कि एक संसार रुपी उल्टा लटका हुआ वर्ख समझो पूरा विश्व सब बरमंडों समेत और जिसकी उपर को जड़ है नीचे को तीनों गुंड रुपी साखा है श्रीमत भगवत गीता जाय नंबर पंद्रा के सलोक नंबर एक से लेकर चार में ये सपष्ट किया है इस उल्टे लटके हुए संसार रुपी उर्ख्स की जानकारी दी है अब आपको ये उल्टा लटका हुआ संसार रुपी उर्ख्स दिखाते हैं फिर आसानी से जो दास अब सजगरंथों से रूबरू करने जा रहा है आपको आसानी से संब जाएंगे देखिए कर ये समझो एक संसार रुपी उर्ख्स है पूरा पूर्द्व मूलम अध्य साख्म देखिए स्रीमत भगत गीता अध्याय नमर पंद्रा का ये पंच दसो अध्याय यानि पंद्रमा जाएं पंद्रमा जाएं ये इसका पर्थम सलोक है इसमें कहा कि उर्द्व मूलम अध्य साख्म अस्वथम प्राहु अवयम चंदास्टी येश्य प्रणानी ये तम वेद से वेद वित उर्द्व मूलम इसकारत है कि उपर को जड़ और नीचे को साख़्ा अध्य माने नीचे होता है ये बर्मित है इन्होंने गल्द कर दिया अध्य माने बर्मा रोप मुख्य साख़्ा वाले नई ये दूसरा जाय में पंदर में जाय के दूसरे सलोक में दो बार अध्य है अध्य अध्य इसका अन्वाद इन्होंने इसके अगले प्रश्ट किया है अध्य माने नीचे अध्य माने नीचे अध्य माने नीचे अध्य माने नीचे अध्य माने उपर अध्य माने नीचे अध्य माने नीचे अध्य माने नीचे अध्य माने नीचे तो हम यहां इसको सुद कर लेंगे इन्होंने गड़बड कर दी थोड़ी सी ये बेवानी करके जाएन का समझ मना आई अब हम फिर पंदर में जाएके पर्थम मंतर में फिर आगे हैं उर्धव मूलंब उपर को जड़ और अधा साखम नीचे को साखा वाला अस्वत्हम प्राहू अव्यम ये शंसारुपी पीपल का अविनासी वर्क्स कहा है शंदासी यस्य प्रणाणी इसके जो पत्य आदी जो है इसके संद है विभाग है पारट है ये तम वेद उन सब विभागों को जो जानता है तम उन उस अग्यानदगार में छपे हुए उन सब विभागों को जानता है सह वेद वित वहे वेद के तातप्रिये को जानने वाला है अर्थातु ततु अदर्सी संत है ये देखिएगा आदी पुरुष परमेश्वर रूप मूल वाले ये भाव कहने का ये है कि उपर को जो जड़ है ये वाली ये उपर को जो जड़ है ये तो समझो उर्दमूलम तो है आदी पुरुष परमेश्वर यानि परमक्सर ब्रहम ये तह है वो सचीदानंद गरब्रम समझो ये जड़ें तो और ये तना अक्सर पुरुस ये परमक्सर पुरुस ये तना अक्सर पुरुस ये देखिए गा ये पूर्ण ब्रम कहो परमेश्वर कहो परमक्सर ब्रम कहो या सचीदानंद गरब्रम कहो यह जड़े हैं जैसे यह जड़ और फिर इसके बाहर जो जमीन से बाहर दिखाई देता है इसको पेड़ बोलते हैं गीता ग्यान डाता ने केवल इतना ही कहा कि उर्धो मूलम उपर को जड़ और नीचे को साखा वाला यह संसा रुपी पीपल का वर्ष का है और जो संत इसके सभी छंद यानि भी भागों को जानता है से वेद विद वो तत्वदर्शी संत है परमेश्वर कबीर जी ने 600 पहले आकर कहा था तत्वदर्शी संत की भूमिका बताई थी अपने सचीता नंद गनपरम की वानी में अपने मुख कमल से बोलका है वो ऐसी ही लिला करता है वेद भी परमान देते हैं सच्छो वर्श पहले लगबग परमात्मा ने बताया था कि अक्सर पुर्श एक पेड़ है जो जमीन से भार दिखाई देता उसको वरक्ष बोलते अक्सर पुर्श एक वरक्ष है और सरपुर्श वाकी डार जिसको निरंजन भी कहा है जोत निरंजन और तीन्नों देवा अब गीता ग्यान दाता कहता है कि जो इस संसा रूपी वरक्ष के जो उपर को जड़ नीचे को साखा वाला उल्टा लटका संसा रूपी वरक्ष है जो इसके सभी संद यानि सभी भागों को बता देगा वो तत्वा दर्सी संत है वो वेद के तात परिये को जानने वाला है अब देखिएगा परमात्मा ने सथ सो वरस पहले बता जिया था कि अक सरपुरस एक पेड़ है जो निरंजन यानि सरपुरस वाकी डार और तिन्नों देवा साखा है ये पात रूप संसा है अब देखो परमात्मा ने बताया कबीर अक सरपुरस एक पेड़ है निरंजन वाकी डार इसको सरपुरस भी कहते है जो निरंजन को और तिन्नों देवा रजगुन बर्मा सत्गुन विस्नों तमगुन शिवजी रूपी साखा है ये पात रूप संसार ये देखिएगा ये क्योंकि ये जमीन से ये प्रोक्स है पुर्ण परमात्मा तो गुपता है जमीन में जैसे जड़ प्रोक्स होती है जमीन में जैसे जड़ प्रोक्स होती है अब ये तना ये अक सरपुरस है अक सरपुरस एक पेड़ हैड और सरपुरस वाकी डार ये मोटी डार सर्पुर्श को जोत निर्जन को काल ब्रह्म को और तिन्नों देवा रजगुन ब्रमा सत्गुन विश्णु तंगुन शिवजी ये साखा है और पातरुप संसार तो सचीदान घनवरम की वाणी मैं ये कमप्लीट ग्यान लिखा हुआ है गीता जी के अधे नंबर चार के स्लोख नंबर बद्तिसका ये निश्करश है कि उस सचीदान गनवरम की वाणी मैं सब साथना यनि दार्मिक नुष्छनों की जानकारी बहुत विशतार के साथ और यथारता से दे रखिये, उससे पूछो, और तत्वदर्सी संत की अपैचान बताजी के वो तत्वदर्सी संत बताऊंगे तो कैसा होगा वो, जो संसार उपी वर्क्स के सभी भी भागों को बताजेगा, सै वेद वित वेद के ताथ पर ये को जानने वाला है, अर्थात व तत्वदर्सी संत है, देखने, अब हम पढ़ रहे हैं, इनके वानी पढ़ेंगे, आदी पूछ परमेश्वर मूल वाले, अधै साखम नीचे को साख़ाई गलतनवाद की अहिन, बैमानिक रखिये, और संसार उपी पीपल के वर्क्स को अविनासी कहते हैं, वेद जिसके प समझो, मूल सहीत तत्वद से जानता है, सै वेद वित, सै वेद वित, वहेद के तात्वरिये को जानने वाला है, वो तत्वदर्सी संत है, वो हवास्तों में ग्यानी तत्वदर्सी संत, अब इसको थोड़ा सा और आगे पढ़ेंगे, जैसे इस पुस्तक मागे देखी, एक आवन पढ़े लिया, दूसरा देखो, इसमें लिखिया कि संत, सा रूपी वर्ख्स की तीनों गोंड रूप, तीनों गोंड रूप, ये साखाएं हैं, विसे परवाला, ये साखाएं हैं, बस इतना ये लखना था, नीचे और उपर पहली हुई, सर्वतर नहीं क्योंकि पर्थवी लोक पर ये ज्ञान बोला जा रहा था, और स्री रजगुन बर्मा, स्री सत्गुन विसनों, स्री तमगन शिवजी की जो पहुँच है, रीच है, उनकी जो पहुँच है, जो उनका परभूता है, उनकी, वो केवली इन तीन लोकों पर हैं, पर्थवी लोक, यहां तक इनकी पहुंच है यह एक एकई भाग के मंत्री है और पिरच्वी लोग पर यह ऑफ हो ला जा रहा कि आना उपर और नीचे यानि स्वरग और करता तक इनकी एकस्मिता है बगत गीता अज्द है नमबर पंदरा का आमसलोक नमबर अब दूसरा पड़ रहे हैं उस संसार रूप संसार वर्क्ष की तीनों गुंड रूप साखा यह अध्याज उर्दों परसरता तश्य साखा गुंड परवर्दा अब यहां तीनों गुंड रूप जलसे बड़ी हुई साखाय नहीं है यह विषए परवाला साखा विषए विकारों की साखाय है ऐसा संधो इनना गल्थ कर रखा हैानवाद नीचे और उपर सर्वतर नीचे और उपर फैली हुई है और मनुष लोग में यहाँ परफिवी लोग पर कर्मों के अनुसार कर्मों के अधार पर ये हमें सोन्योजित रखने वाली भी मुख्यकारण है मूलानी माने जड़ हैं ये मुख्यकारण हैं नीचे और उपर सब ये लौकों में नीचे उपर फैली हुई यहाँ एक सब्दा है तिन्नों गुण रूप साखा अब रजगुन बिरमा है सत्गुन विष्णू तंगुन शिवजी ये कंसेप्ट के लिए करना पड़ेगा एक तो बहुत ही सिंपल सा देखिए आप रजगुन बिरमा है यही तीन नू गुण है यही तीन देवता इनी पुराणों में देखिएगा ये गीता प्रेश गौरपूर से परकासित है मारकंडे पुराण ये वही मारकंडे पुराण है सचीतर मोटा टाइब अब ये कांसित सपी है यहां से देखिए परकासित के मुद्रक हैं गीता प्रेश गौरपूर गोविन बोनकारियाले कुलकाता का संस्थान यह इनके फैक्स और फो नमबर है इसके 123 नमबर आपको दिखाते हैं संक्सिप्थ मारकंडे पुरान 122 प्रश्टे सुरू करेंगे यह मारकंडे जी बोल रहे हैं मारकंडे जी अपना ग्यान बता रहे हैं इसके सामने आ जाते हैं यहां रजोगुन परधान बिर्मा तमोगुन परधान रूद्र और सत्व परधान श्री विश्व पालक विश्णु हैं यही तीन देवता हैं और यही तीन गुण हैं यही तीन देवता हैं, रजगुन बिर्मा, सत्गुन विश्णु तबुन शिवजी, और यही तीन देवता को हो, चाहे इनको तीन गुन को हो, हुआ कन्सेफ्ट कलियर, वसे तो बुदीमान को कहते हैं, संकेत बहुत होता है, लेकिन फिर भी यह बहुत गैरी जड़े हैं इस यह कहां से परकासित है, यह है, अथ देवी भागवतम, सभास्टीकम, सैमातम, खेमरा स्रिकरशन दासपरकासन, मुबई चार, अब यहां देखना, इसमें संसकर्त भी साथ है, बहुत कमाल है, यह है, अथ शिरीमद देवी भागवते, बासा टीका युकते, तरतिय सकंद प्रारमते तीसरा सकंद प्रारम हुआ आप इसके गयर में प्रिष्ट पर तीसरे सकंद में गयर में प्रिष्ट पर हम आगे हैं पांसमा ध्याय है ये पांसमे ध्याय का आठमा सलोक है सातमा समाप्तुआ आठमा पड़ेंगे बगवान संकर कह रहे हैं हे मात यदि हमारे उपर सदा आप दयायुक्त हो तो हम को तमोगुण में किस परकार पर धान किया है बिर्मा रजोगुण और हरी सत्गुण युक्त किये हैं क्यों युक्त किये हैं अब यहां हिंदी भी पढ़ेंगे हिंदी हमने पढ़ेंगे अब संस्कर्थ पढ़ेंगे ये साथमा स्लोक्स माप्त हुआ आठमा प्राहरम हुआ यदी द्या दर्मना ने सदाम भी के कथम एहम किस परकार मैं विहीते से बना दिया, उत्पन कर दिया, तमोगुन है, और कमल जै, कमल से उत्पन होने वाले बिर्मा को रजोगुन संभव, उसको रजोगुन बना दिया, सुवीते कि मूँ, सतोगुन हरी, और विश्णो जी को आपने सतोगुन क्यों बना दिया, युक्त क्यों कर दिया, इतिसी दम रजगुन बिर्मा, सद्गुन विश्णू, तमगुन शिवजी, अब हम आते हैं उस पवित्तर सद्गरंध, अपनी सिरीमत भगुत गीता के, और सलोक नंबर दो पर, देख पदर में जाय का दो, अध्याय नंबर पंदरा का मंतर नंबर एक तो हमने पड़ लिया के उपर को जड़, नीचे को साखा, वाला ये संसारुपी पीपल का विनासी वर्क्स का हागा है, और छंदासी यस्य परणानी, उसके सभी भाग, पत्ते आदी भाग हैं, ये तम वेज जो उसको जानता है, सह वेज वित्त, ये हमने सारा पढ़ लिया, आदी पुरुस पर है परमक्सर ब्रम, और अध्य माने नीचे है, ये गल्त अनवाद हैंका, अब ये संसारुपी पीपल के वर्क्स का विनासी कहते हैं, वेज जिसके पत्ते कहें हैं, और जो इसको जानता है, जड़ से लेकर नीचे तक, सह वेज वित्त, वो तत्वदर्शी संत है, वेज के अब दूसरे में कहा कि उस संसार वर्क्स की तीनों गुन रूप, रज गुन गर्मा, सत गुन वेशनों तम गुन शिव जी, ये विशे वासना रूपी साखाएं समझो, और ये नीचे और उपर फैली हुई है, सरवतर नी, ये मनुस लोक में कर्मा अनुसार भी यही हमें स और उपर फैली हुई, उप लग को मेंने। अब तीसरे कहा है, इस संसार का शुरूप जैसा कहा है, वैसा यहा विचार का आल में नहीं रही पाया जाता। गीता ग्यान कहता है कि जो मैं तुझे अब गीता का ग्यान तेरे मेरे विचार काल में डिस्कसन में गीता जी के ग्यान की चर्चा में इस अंसारुपी वरस का जैसा शुरूप कहा है वैसा यहां विचार काल में यानि तेरे और मेरे गीता जी के डिस्कसन में मैं नहीं बता पाऊँगा क्योंकि इसका यहां विचार का आलमा नहीं पाया जाता क्योंकि ने इसका आदी है और निसका अंत है कि मुझे इसका कोई ग्यान नहीं है तो था ने इसकी अच्छी परकार सथी थी है इसलिए इस सू विरड मूलम इंधोने अनुवाद गल्त किया है अती यानि उपर को जो जड़ है वो तो है अमरसốc थल рекọn सांथ जैसे ओपर को जो जड़ समझो जहां से सब संशार की उत्पत्ती हुई है जड़ों से पेड़ ऊगता है बनता है पहुत आवनकर तो वो आधी ऊपर के जो लोग हैं सतलोंट अलख लोग अगम और अकैलोग वो तो सथान है और वहां से बाकि के संसार रुपी वरक्स की परवर्ति विस्थार को प्राप्त हुई है यानि से उस वहां से इसकी रचना हुई है तो विरुड मूलम संसार रुपी वरक्स की जो जुद्ध हैं वो समझो दर्ड है अविनासी है यह देखे यह उपर को जड़ और नीचे को तिन्नों गुन रुपी साखा यह संसारुपी वर्क्स है तो उर्धव मूलम उपर की जड़ है वो तो अविनासी है अपंदर में जाए के हम अब तीसरा स्लोग पढ़ रहे हैं सू विरुड मूलम या संग सस्त्रेन का रहा था या तत्व रूपी तत्वस तत्व ज्यान रूपी सस्तर के दवारा काट कर इनन विराग रूप सस्तर बना दिया इसका उस क्योंकि तत्व ज्यान की बात चल रही है तत्व ज्यान रूपी सस्तर दवारा काट कर अर्थात उसको अच्छी तरह उस प्रम्पद की खोज करनी चाहिए देखना पंदर में जाय के चोथे स्लोक में तीसरा हमने पढ़ लिया अब चोथे पर आगे हैं यहां इसका नुवाद चोथे उसके पस्चात यानि तत्व दर्शी संत से प्राप्च ज्ञान के आधार से उस तत्व ज्ञान के आधार से उसके पस्चात उस परंपद परमेश्वर को भली माती खोजना चाहिए जिसमें गए हुए सादक यानि फिर लोटकर संसार में नहीं आते और जिस परमेश्वर से इस पुरातन यानि पुराने संसार रुपी वरक्स की परवर्ती विष्टार को प्राप्त हुई है यानि जिस परमात्माने सबर्मंडों की रचना की है उसी आदी पुरुष नाराण के परमक्सरवर्म के सचीदानंद घनवर्म की मैं सरन हूँ इस परकार दड़ निश्चे करके परमेश्वर के मन परमेश्वर का मनन और निदिध्यासन करना चाहिए परपदेवाने उसकी पूजा करनी चाहिए अब शिरीमद भगवत गीता जी अध्याय नंबर पंदरा के सलोक नंबर एक से चार मां ये सपष्ट हो गया एक तत्त्त्व दर्सी संत कौन होगा जो ये भी भाग बता देगा संसार उपी वर्क्स की कौन कौन से पार्ट है भी स्पष्ट होता है कि गीता में वर्णित तत्व दर्शी संत न मिलने के कारण ही किसी भी संत धर्म गुरू और कथा वाचक को आज तक यह पता नहीं चला कि वास्तविक गीता ज्यान दाता श्रीकृष्ण नहीं बलकि काल ब्रह्म है सवाल नमबर चार अगर गीता ग्यान दाता ही सर्व शक्तिमान परमात्मा है तो ग्यानों पदेश करते समय वह अर्जुन को गीता अध्याई 18 श्लोक बासट में किस अन्य परमात्मा की शरण में जाने का निर्देश कर रहा है क्या वह भगवान श्रीकृष्ण जी से भिन और अगर भगवान श्रीकृष्ण अविनाशी परमात्मा नहीं है तो वह सर्वोच अविनाशी परमात्मा कौन है दर्शकों यह तो सिद्ध हो गया कि गीता ग्यान दाता काल ब्रह्म है यह स्वयंगीता अध्याई 15 श्लोक 4 में कहता है कि गीता अध्याई 4 श्लोक 34 अध् दर्शी संत मिल जाने के पश्चात उस परमेश्वर के परमपद अर्थात सतलोग को भली भांती खोजना चाहिए, जिसमें गए हुए साधट फिर लोटकर संसार में नहीं आते और जिस परम अक्षर ब्रहम से स्रिष्टी उत्पन्न हुई है उस सनातन पूर्ण परमात्मा की मैं भी शरण में हूँ इससे सपष्ट है कि न तो गीता ज्यान दाता काल ब्रहम वास्तविक भगवान है और नहीं श्री कृष्टी इसलिए गीता ज्यान देने वाले ब्रहम ने गीता अध्याय 18 श्लोक बासट में कहा है कि हे भारत तू सब प्रकार से उस परमेश्वर की ह प्रमात्मा की कृपा से ही तू परमशान्ति को तथा सदा रहने वाला सत स्थान अर्थात सतलोक को प्राप्त होगा आईए अब जान लेते हैं कि वह पूर्ण परमात्मा कौन है जिसके बारे में गीता में बार बार निरदेश दिया गया है गीता जी डाय नमबर आठ के सलोक नमबर अब एक में अर्दुन ने पूछा कि किम तत्वरम उसका उतर दिया तीसरे सलोक में आठ में जाय के में कियो परम अक्सरवरम है आठ में जाय के पांथ और साथ में तो गीता ग्यान दाता कहता है मेरी बगती कर मुझे प्राप्त पड़ेगा यानि यहां स्यानती नहीं ओम से स्यानती कभी नहीं हो सकती ओम के जाप से जनम मर्तु सदा रहेगी और करम ये युद करना ही पड़ेगा फिर आठ में जाय के आठ नौ दस में ये सपष्ट किया है कि सतर में जाय के तेईसमें सलोक में तो वो मंतर बताया जिस सनातन परमदाम प्राप्त होगा तो यहां बताया कि उसकी बगती जो करता है तत्वदर्सी संत की खोज करके तत्वदर्सी संत से युपदेश प्राप्त करके ओम तत्सत का ओम तत्सत ये जाप नहीं है ओम तो सीधा शर पुरुष का ब्रम का और तत और सत ये सांकेती के तत है ये अक्सर पुरुस का और सत है ये परम अक्सर ब्रम का परम अक्सर पुरुस का जो अठ में जाएगे तीसरे सलोक में जिसके भी सिर्व जान कर लिए शरीमत भगत गीता जाय नमर 15 के सलोक नमर 16 और 17 में तीन पुरुस है सरपुरुस अक्सरपुरुस शलमे सलोक में कहा कहा कि सरपुरुस और है तो परकार के पर्भू है avasthum was प्रामात्मा नहीं है लेकिन इनको भी प्रामात्मा कहते है इनके अंतरगुट जितने प्राणी है और इनके सभी सथोर शरीर यानन नासवान है- ये भी नास्वान है दोनों प्रभू यानि पुरुस और इनके इंतरगत जितने प्राणी वो भी नास्वान है। जीवात्मा तो किसी की भी नहीं मरती हो तक देख उच्चे की भी नहीं मरती है। अब पंदर में जाएके सतरमें स्लोक में फिर कंसेप्ट करियर कर दिया। कि उत्तम पुरुस तु अन्य है। उत्तम पुरुस उस्रेश्ट परमात्मा वो परमक्सरबरम की तरव संकेत है। जो संसार रुपी वर्क्स की मूल है। और उस मूल से सब को आहर पराप्त होता वर्धी को प्राप्त होता है। तो पंदर में जाएके सतरमें स्लोक में गीता ग्यान दाता कह रहा है कि वो उत्तम पुरुस तु अन्य है। और परमात्मा एतिव धारते। जिसको परमात्मा कहा जाता है। और वो उत्तम पुरुस स्रिश्ट परमात्मा तो कोई और है सोल में सलोक में वर्णित। इन दोनों सरपुरुस और अक्सर पुरुस से कोई और है। वो कोड़ है वो परमक्सर पुरुस है। परमक्सर पुरुस कहो उसको पूर्ण पुरुस कहो या उसको सत्य पुरुस कह और वही यह लोग चर्रम आवी से विबरती वही तीनों लोगों में परवेश करके सबका धारन पोशन करता है अवे इस्वरे वो है वास्तव मविनासी परवेश्वरे अब आठ में जाएके आठ नो दस लोग में सफ़ष्ट किया है कि अर्दुन जो उस परमकसर बर्म की साधना करता है जो अठ में जाएके तीसरे सलोक में गीता गयान दाता जिसके विसे बता रहा है उसकी जो बगजी करता है उस मंतर से जो सततोदर्सी संद से पराप्त करके वो फिर उसी को प्राप्त होता है उसको प्राप्त होता है तो वो अविनासी परमात्मा है वो तो सतलोक में रहता है सनातन परमधाम में रहता है तो इस परकार जीव का मोक्स होता है अब हमारी पवित्र स्रीमत बगत गीता ये ग्यान दे रहा है और गीता ग्यान दाता अपनी साधना को अनूतम बता रहा है और ये अग्यान आधार से अनुआद करता हमारे गुरू, पूरव के गुरू जो थे अग्यानी इन्होंने अनूतम का अर्थ ही अतियूतम कर डाला साथ में दाय के अठार में स्लोक में और साथ में दाय के चौबीश में स्लोक में इन अनर्थ कर डाले है अठार में दाय के छेशट में स्लोक में गीता ग्यान दाता कहता है कि सर्वे धर्मान परितज माम मेरे सतर की जितने भी धार में किरियाएं हैं अनुष्ठान है वो मुझ मैं त्याग दे यह नी मुझे सौप दे ज digitalS अम तत सत्मतीन मंतर है अम ततीस सांकेदी करे सत्मी सांकेदी करे ओम तो ब्रम का है करते मेरे सत्र की जितनी पूजादें तूने की है वो मुझे दे दे और उसके पस्चात उस परमेशवर की एकम सरणम वरद एकम जिसके बराबर दूसरा ना हो एदवीतिये सर्वसक्तिमान यानि प्रमकसर ब्रम उसकी सरणम वरद माने जा जाना होता है इन अग्यानियों ने सबने वरद माने आना करखे हैं आजा मेरी सर्णम आजा देखिए एक नहीं दो नहीं बलकि दर्जनों अनुवाद करताओं की गलती जिन्होंने गीता को सही से न समझ कर अर्थ का अनर्थ कर रखा है शिरी मद भगवत गीता अध्याय नंबर 18 के स्लोक नंबर 66 में कहा है कि सर्वे धर्मान प्रितज माम एकम सरनम वर्ज एहम तवा सर्वे पापे भ्या मुक्षामी मासुच वर्ज का अर्थ जाना होता है आना नहीं होता और जो वर्ज माने आने के लिए कहते हैं आना करते हैं वो पूरन रूप से अग्यानी है जैसे एक English word है गो वो कहीं पर भी लिखा हो किसी भी sentence में उसका अर्थ कम नहीं हो सकता आना नहीं हो सकता इसी परकार ये वर्ज माने जाना है और जितने भी पुट्र इंदो धर्म के मारक दरसक और इन श्रीमत भगवत गीता के अनवाद करता इन सभी ने अनरथ कर रख्या है वर्ज का अरथ मेरी सर्ण में आ जा जबकि ये कह रहा है कि सर्वे धर्मान परी तज्माम गीता ग्यान दाता कहता मेरे सतर के सभी धार्मिक किरियाओं को मेरे में छोड़ के एकम सरनम्रज एकम जिसके बराबर दूसरा ना हो एद वितिय एहम तवा सर्वे पापे भ्यो मुक्षामी मासुच तब मैं तुझे सब पापों से मुक्ष कर दूँगा तुचिंता मत करे गीता जाय नमर अठारा के सलोक नमर बैसिट में गीता ग्यान दाता कहता कि अर्दुन तु सर्वा भाव से उस परमेस्वर की सरनम जा उसकी किरपा से तु परम सान्ती को और सनातन परमधाम को पराप्त होगा और अपने विसे करा कि मेरी सरनम रहेगा तो तुने युद भी करना होगा आठ में जाय के पांच और साथ में कि मेरी भक्ती कर मुझे पराप्त होगा लेकिन युद करना पड़ेगा जहां युद है वहां स्यानती हो नहीं सकती तो यहां गीता जाहर 18 के स्लोक 66 में वर्ज का अर्थ जाना होता है आना जिन्होंने किया वो महमूरक है अब देखियो इन्होंने कैसे अर्थ किये हैं अब हम फिर आते हैं उसी परसंग पर ओ मंतर का जाप दे देंगे इस काल को इसने कहा है कि सर्व धर्मान प्रितज माम इसकार्थिये बनता है अठर में जाए कि 66 में सलोका कि मेरे सतर के ओब नाम का और ये यग तुम करते हो भावन ये गरिया दी ये सब धर्मी कनुष्ठानों की कमाई मुझ को दे दे फिर तुम उस सर्व सक्तिमान उस एकम जिसके बराबर दूसरा ना हो उसकी सर्ण में जा और ये कहते हैं मेरी सर्ण में दूसरे दे के सातने सलोक में अर्दुन कहता है कि मैं आपकी सर्ण में हूँ इसकी सर्ण में पहले ही था और मेरी मुदीव काम नहीं करती मेरे हित्म जो हो आप बताओ मैं तापकी सरन हूँ और फिर नोगा मेरी सरन में आजा ये तो वर्जमानित जाना होता है अभी दिखाते आप ये देखिएगा एक सबत कोस दिखाते है ये है संस्करतिंदी कोस इसका वामन सिवराम आपटे इसका संग्रे करता है ये मोतिलाल बनार सीदास पबली सर्द प्राइवेट लिम्ठिट जिल्ली से परकासीत है इसके नो सो त्रहनों प्रिष्ट पर आपको ले सकते है यहां क्या लिखा वर्ज सबद है वर्ज वर्जमाने जाना चलना परगती करना विदा होना जाना चलना सपस्ट हुआ वर्जमाने जाना होता आना नहीं हो सकता अब गीता प्रेस गोरक पुराले गीता अपने देख लिए वर्जमाने आजा, मेरी स्रणमा आजा, अब दिखाता हूं आपको आसाराम जी मारहाद के दोवारा प्रकासित स्रीमत भगुत गीता, संत्री आसाराम आसरम एहमदाबाद, यह देखेगा, संत्री आसाराम जी आसरम इनका ओम ताक कोई बहुत नहीं, स्री योग वेदान स्यवासमिती, संत्री आसाराम जी आसरम, संत्री आसरम जी भपुआ आसरम अहमदाबाद, भद श्रम रोड़ जांगेर पुर, यह देखेग़ इनका प्रकासिता, अब इस में देखिएगा, यह अठार में जाए का अठार माँ जाए संग से मोख सन्यास योग 66 माँ से लोग सर्वादर्मान प्रितज माम एकम सर्णम वरज संपून धर्मों को अर्थाद संपून करते वो कर्मों को मुझ मैं त्याग करतूं केवल मुझ सर्वसक्तिवान सर्वधार परमेश्वर की सर्ण में आजा ठीक अब नम्बर दो यह दिखाते हैं सत्पाल अनसादेश वालों के द्वारा नुआद यह कहां से चप्या है श्रीमत भगुत गीता जैगुर देव बंदे विश्मो श्रीकर्षन बंदे जगत गुरु श्रीमत भगुत गीता अनुआद के बरम लीन मातमा सत्यानंद मातमा सरगानंद आजी संपाद कांसादेश प्रकासक मानो उत्थान सेवा समेटी दोब टावारा पंजाबी बाग नई दिल्ली और ये मुदर कहराजेश्वरी फोटोप सेटर्ज प्राविट लिप्ट दिल्ली और इसका ये देखिएगा ये सत्पाल जी महाराज है शिरी सत्पाल जी महाराज ये इसके ये देखना ये इनको मानने है ये नुवाद है ये अश्टा दुसोद्ध है और यहां करक है इनो ये एक सेट बैशट त्रेशट तह यहां है चौशट चे लेकर और छेशट तक सर्वाद धर्मान प्रितज माम एकम सर्ण वरज इसका अनुवाद इनों ने यहां किया है कि सर्वाद धर्मों के कर्मों को छोड़ कर कियोल मेरी सर्ण में आ नंबर दो अब आपको दिखाते हैं तीसरा सुदान सुजी महाराज ये सुदान सुजी महाराज इनों ने यासनोंकारेश्वर महादेव मंद्र, जीब लाक मानसुरूर गार्डन दिल्ली, मुद्रक हैं, इंटर इंडिया पब्लीकेशंच, डी सतरा राजा गार्डन नई दिल्ली, ऐसे ऐसे जिया पर, अब इसके हम अठारमे सलोक को दिखाते हैं सो, ये अठारमा जैमोक्स, सन्यास योग, 66 मां, अठारमा जाएगा, 66 मां सलोक, सर्वा दर्मान, परितज मां, एकम सर्णव वरज, संबुन दर्मों का आशरे छोड़कर तु केवल मेरी सर्णव में आजा, ठीक, तीन, अब सोथा दिखाते हैं, अब देखिएगा एक, पूरा द्युक्तिना बड़ा इसका अ स्रीमत बगवत गीता, स्वामी राम सुक्तास जी, प्रकासक है, में मुदर कें गीता प्रस गोरकपुर गोविन बहुनकार याले कुलकाता का संस्तान, ये मिजे फोक्स और फोनमर है, ही सिनत कमाला कर एक है, देखियो, ये देखो, अठार में जाये का 66 मां सलोक, ये ये है 66 मां सलोक, सर्वा धर्मान परितज माम एकम सर्णम वर्ज, एहम तवा सर्वा पापेभ्या मुक्षामी मासुच, या क्या नुवाद के आइनों देखिये, संपून धर्मों का आशर है छोड़कर तू के ओलेक मेरी सर्ण में आजा, ठीक है, और इस अज्ञान को और अधीक में अध्यान बनाने के लिए कितने कागजब बांड रहा है, अब देखो, बारा सो से शुरू होता है, एठार में देखाए अच्छे शट वासलोक, और आओ दिखाए आपको, उट परादर जोगे वह, यह बारा सो से लेकर, बारा सो सतरा तक, यह बारा सो सतरा परिष्ट और कती छोटी छोटी लिखाई है, एक तर मेदा अच्छा शट वे सलोक का, एंड बेंड लिखते लिखते, सतरा परिष्ट बर दिये इनने, और कख ने इसके अंदर है, और कितनी छोटी लिखाई हैं जैसे समातार पत्राइं के वागर है, और इसे संतरा परिष्ट बठोग रखे हैं, एक दो अखर की बात थी वरद्माने जाना उसकूता है, इन अज्ञानियों ने ज्यान तो था नहीं, और उवाबाई बखडाली इसके अंदर अज्ञान बना दिया, अब देखो दिखाते हैं आपको शर्वपरली डाक्टर राधा करशनन इनके विसे बताया कि यह बड़े महापरुसिन जैसा तो कोई बगवत गीता की व्याखायतता परतेक सलोग सरल करके आदुनिक बार सर्वपरली डाक्टर राधा करशनन ने कुछ इस डंग से प्रुस इतना अब देखो इन्होंने भी क्या करका है अठार में दैगा 66 मां सलोक सर्वधर्मान प्रितज माम एकम सर्णम व्रज सर्वकर्टरों को छोड़ कर तू के ओल मेरी सर्णम में आजा ठीक है जी श्रीमत भागवत गीता 18 श्लोक 66 में व्रज शब्द है इसका अर्थ चाना प्रस्थान करना है परनतु सर्व अनुवार कर्ताव ने व्रज का अर्थ आना किया है क्रिप्या से स्पर्ष्ट करें अईसा है, ब्रज गत्तव धातु है, इसमें आता है गत्य अर्थक है यह के चार अर्थ होते हैं, गत्य ग्रमन, गत्य ग्यान, गत्य मुक्ष, गत्य प्राप्ति, तो यहां पर जो गच्च अर्थक ब्रज घातु है उसके लोट लकार के मज़्ण पर उसके एक बच्च में ब्रज बनता है तो ब्रज का अर्थ है अवगच अर्थाथ मुझको जान नीनम अविजतो जेवो भुनक थी इसे धानत है कि जब तक परमात्मा को नहीं जान लेता तब तक परमात्मा उसकी रक्षा नहीं कर सकता इसलिए तुम उस परमात्मा को जानो स्रीमबद बगवत गीता अध्याए 18 स्लोक 66 में वरज शब्द है इसका आर्थ जाना प्रस्थान करना है परंतु सर्व अनुवाद करताओं ने वरज का आर्थ आना किया है किरपयास बश्थ करने का प्रितना प्रश्थ जिन्हों ने बनाया है उन्हों ने अपने स्तर से बताया कि सभी अनुवाद करने वालों ने ग्यान के अत्रिक्त अर्थ किया है ऐसी बात नहीं है, ब्रज का अर्थ अवगच निश्चिनु भी होता है, जैसा कि प्रश्मिकर्था ने बताया, तो भगवत पाश शंकरचर जैसे मनीशियों ने, धर्म सम्राड स्वामी करपाती जी महान भाव जैसे मनीशियों ने उसका अर्थ यहीं किया है, जैसे जलतरंग अपने को जलरूप समझ ले, गटाकाश अपने आपको महाकाश रूप समझ ले, और जैसे जलचन्द अपने आपको नवचन्द समझ ले, उसी प्रकार तुम देहनरी प्राणांता करण के आणूरूप अपनी आत्म मान्यता का परित्याग करके ब्रह्मान रूप अपने आपको समझो, जानो, निश्चिन, अवगच्छ ये अर्थ भी टीका कारों ने किया है। भगवत पाशंक्र चेरो और उनकी अंगत महाम भागों ने इसी प्रकार का प्रेश किया है। लेकिन जो श्री वाष्णवाच यारी त्यारी हैं, उन्होंने अपने स्तर से अपने प्रस्थान का अमसार उस प्रकार का भी अर्थ किया है, जिसका चित्रन प्रश्ण करता ने किया है। गीता ग्यान डाता तथा गीता अध्याय अठारा श्लोग बासट में अपने से अन्यक इस परमेश्वर की शरण में जाने को कह रहा है। अपने से अन्यक होता है। बासट में जहां प्रस्थान करना प्रंतु अन्यक करता होने ब्रज का अर्थ आना किया है, किरपया सपस्ट करें। वरज का जाना प्रस्थान करना वो तो मामूलि अर्थ यह लेकिन संस्कूर्द के कुछ पदों को वहां के संदर्भा अनुसार अर्थ करना पड़ता है, इसलिए वहां के संदर्भाद वरज्ग इसका अर्थ जो अनुवाद को इने किया है सरण में आओ, वही तो सही है अरे एक और देखाऊँगा आपने कती चोड़े मजूठ बोल रहें यह देखिएगा शिरीमद भगुत गीता यथा रूप ऐसकोन वालों की है यह कर्शन करपाप मूर्ती शिरीमद एसी भक्ति वेदान्त स्वामी प्रभुपाद संस्तापक आचारिय अंतरास्तिय कर्शन ब यह बग्ति वेदान्त स्वामी प्रभुपाद संस्तापक आचारिय अंतरास्तिय कर्शन बावन अमर्त संग यह बग्ति वेदान्त बुक्डिपो लार्न्स एज एंसल लंदन और स्पाक ओम सिड्नी अंकाम भुई यहां यहां से चपती है और देखो नके कमाल कर रखिया ह 66 मासलोग 66 मासलोग यह नीचे आगा 66 मासलोग यहां पर सर्वादर्मान परितज माम एकम सरनम वरज एम तौशरवा पापे व्यमुक्षामी माशुच यहां नुवाद किया इनोंने देख कमालिन की ते नेरिय कलावाजी इनोंने पहले मीनिंग लग्ए है मीनिंग शर्वा दर्मान माने समस्थ परकार के धर्म, परितज माने त्याग कर, माम माने मेरी, एकम माने एक मातर, सरणम माने सरणम है, और वरज माने जाओ, यहां अर्थ तोकती सही लख दिया, वरज माने जाना ही होता है, और देखो नीचे क्या अनवाद यहां कर दिया, समस्थ परकार के प्रित्याकरों और मेरी शर्ण में आओ अरे वाह अंग्रेज जो ये देखें मारे विद्वान प्रुष कक्का पता नहीं नहीं और मेर शीराचारी और संक्राचारी ये को आगे ये आपको दिखाते है कलुगी मेर शी के दुवारा इसका कैसे समाध्धान किया संकागा इस न जानल सरस्वती का जीवन चरीतर है इसके लेखक हैं अमर सहीद पंड़त लेखराम दवारा संकलित परमानिक उर्दू भासा का आरिय भासा मनुआद अनुआदक हैं आरिय महाउपदेशक श्री कवीराज रुबनंदन शेंग निर्मल संपातक हैं पंड़त श्री हरी संदर विदालांकर प्रकासक हैं आरिय समाद नया बास दिलीच है सर्वन जौनती के उपलक्स में अब इसके 208 प्रिष्ट पर ले चलते हैं आपको ये 208 प्रिष्ट हैं और कौन सा प्रसंग है ये जीवन तरीतर महरेशी स्वामी दानसर स्वती मिर्जापुर की गटनाएं है य एक समय इसके पास क्या है राम गोपाल वैस ने जो विदानती था बहुत सी टीकाएं यानि अनुवाद गीता की देखी परन्तु एक सलोक के विशे मैं जो उसका संधे था वैं दूर ने हुआ अन्तमवे एक दिन हम को साथ लेकर लेख कहता है स्वामी जी यानि महरेशी दानन जी के पास गया और स्वामी जी से कहा कि आप से कुछ पूछना है उन्होंने आग्या जी तब यह सलोक पूछा स्वामी जी ने कहा इसका बारे देखो ये राम गोपाल वैस था कोई लाला जी विदानती था बुदिमान था इसका ये बात खटकी कि वर्दमाने जाना होता है और सब ने आना कर रखिया तो महरेशी दानन का बोल बाला था तो वहां गया उससे पूछा महराज इसका आरत स्वामी जी ने कहा सकंद वाधी सू परम रूपम वाचम इस वार्तिक के वकार के अकार के आगे परे जो अकार रहा उसको तदरूप हो गया अर्थात हुए सब्ध धर्म ही रहा परन्तु वास्तों अधर्म है अर्थ अधर्म होगा जिससे वह बहुत परसन हुआ देखो अब लेख है कि उसकी बड़ा एक रहन हो गया है कि उसने समाधान कर दिया कि इसने स्वामी दानने वर्जमाने जान की बजाए आन का क्या कहता है वर्ति का वकार का अकार का अकार का अधरम का अधरम हो गया अधरम का अधरम ही रहा और कहते हो बड़ा खुस होया, उसका समाधान हो गया, इनने खाक समाधान कर देखियो, स्वामी जी ने कहा, सगंद वादिशू, परम रूप वाचम, जो मतलम की बाद थी वाद छेडी नहीं, और सिक लिव सुरू कर दी, इस परकार, इस वारती के, वकार के, अकार के, अग् वकार कार, ङदर्म, रसधर्म, अग्नों को बड़ा खुस हुआ पर उस ने, वब जिस से वा बड़ा परसन हुआ, कौन एक यूग गौपाल, राम गौपाल वैसुस का समाधान हो गया, अब ठीक है वई, वग वे महरुषी को आँए, ते युद सर्दालून तब मान लिया तो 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 पाखंडी की पूजा जग में संत को कहें लबार अग्यनी को पर्म विवेकी ग्यनी को मूड गवार निरंजन दन तेरा दरबार निरंजन दन तेरा दरबार जहां परतनिक नज्याए विचार कहें कबीर सुनो वैसादो यां सब उलटा प्योहार कहें कबीर सुनो बैसादो यहां सब उलटा प्योहार सचों को तो यह जूठा बताओं इन जूठों का एतबार निरंजन दन तेरा दरबार निरंजन दन तेरा दरबार जहां पर तनिकन न्याय विचार परमात्मा काया करते हैं देगें जूठा बता सब इस्वास करें बैठें और मुझ सचे निते जूठा बताओं जूठा का इतबार निरंजन दन तेरा दरबार अपनात्माओं आज का जो प्रतसंग एक बहुत मैतो पुर्ण रहा आपके लिए बनात्माओं देखो कष्ट तो हम बालक छोटा सा पढ़ रहा हैं गर पे भी पढ़ रहा हैं जोषन भी लगाओं जब जाकर योग्ये होता हैं तो यहां थोड़ा सा अधिक समय लेना पड़ादास ने क्योंकि यह समय कोई बार बार नहीं होता है एक तो आपके समक्स यह कंसेप्ट क्लियर हो गया कि तीन मंतर के जाफ से जीव का मुक्स होगा और जो पहले जो मंतर है फश्टेड जो आपकी वो आपको यहां तक क्लियर करेगी और उसके आगे फिर आगे फिर कुटी पर हम इ कमाई दे देंगे यो कहता है सर्वा धर्मान परितजमा मेरे सतर की जितनी भी धार्निक तेरी क्रियाएं है ओम नाम से लेकर यह गा दिये मुझे छोड़ दे फिर एकम स्रण वर्ज क्योंकि हम इस ओम नाम कार्यगों का फड़ सुरग महा सुरग में खाते रहे अब हम नही सब पापों से मुख्ष कर दूँगा पापों क्या दार से हम गदेकुते बनते रहे अरपुन आम इसकी सुरग में इसके होटल में बरबाद कर देते तो परमात्मा के ग्यान से हम नहीं इसको कुछ नहीं छोड़ नहीं इसकी इसका दे देंगे पकड़ तू पीचा जाकर के उस गर में दोवार में वहां पकड़ा के इस तहीं टिक्ट लेकर इसके कलियरंस और फिर तीसरा नाम जो सार नाम है वो सचकंड सतलोक में पहुंचाएगा अपने अत्मों ये आचारी और ये संक्राचारी हमारे धर्म गुरु कहते हैं श्री कर्शन जी अपने वि पीता और पुराणों को और वेदों को लिपी बद हुए इन कख नहीं पता इसके बारे में आचारी ये कारत गुरु होता है और गुरु अध्यापक होता है जो सलेबस से पूरा प्रीची तो मास्टर हो और जिसेने कख नहीं पता वो कह एका टीजर कह एका आचारी है ये हो दिया सारा देश हिंदु समाज को भूत बनवा बनवा के फिर उनने की पूजा करवाते हैं सराद निकलवा का पोष्ण करते हैं लोग अपने अत्मों ये तो किंसेप्ट कलियर हुआ के स्री मद्भकुत गीता अध्याय नमर 18 के सलोक नमर 62 में और 66 में गीता ग्यान दाता ब्रहम है सरपुरस है अपने से अन्ने उस परमक्सर ब्रहम की सरण में जाने को कहता है वो परमक्सर ब्रहम कौन है ये दास बतावगा वो कबीर साहिब है वो कासी के अंदर धानक रूप में जुलहे रूप माया था जिसको एक कवी कह करके हमने उनका इतियास बंद कर रख्या था ये परमक्सर ब्रहम है अब दिखाते हैं आपको परमात्मा की सारी सती देखिए गा रगवेद मंडल नमबर नो रगवेद मंडल नमबर नो आप दिखाते हैं और सुक्त नमबर च्छासी बगवान साकार है या दिराकार है वो कैसी लिला करता है ये है रगवेद मंडल नमबर नो दासी कठाय अनुआद है ये है सार्वदेसिक आरिये परतिनीदी सभा महरिशी दान्द वहन रामला मैदान नई दिली से ये परकासित है और ये मुद्रक है परें साफ सेट परेंट पंदर आसो दस पटो दी हाउस द्रिया गंद नहीं दिली से ये छपा है चपा खाना इसका ये अब देखना ये है रगवेद मंदल नमबर नो और सुक्छ श्यासी का मंदल नमबर चप्वेश इसमें लिखाया कि यग करने वाले यज्वानों के लिए पर्मात्मा यग करने वाले वाले धार्मी कनुष्ठान यानि साधना करने वाले ये जमान बाने बगतों के लिए प्रमात्मा सब रास्तों को शुगम करता हुआ उनके बिगनों को मर्दन करता है और उनको पुवितर करता हुआ और अपने रूप को सरल करता हुआ वह कांती में प्रमात्मा यह लिखना था कवीर देव कवी कोई भी सरवज्जे नहीं हो सकता जिसको सारा ग्यान हो कवी कवीता बना सकता है यह कवीर देव लिखना था है अपर वो कवीर देव विधूत के समान यानि आकासिय विजली की तरह सेकेंड मैं नीच आ जावा है क्रिडा करता हुआ ऐसे डीला करता हुआ वरनिये पुरस को यानि अच्छी आत्मा को प्राफ्त होता है अच्छी आत्मा को आके मिलता है उज़से आदनिये दरमदास जी को मिले आदनिये नानक साहिब जी को मिले आदनिये मलुकदास साहिब जी को मिले आदनिये दादू स प्रुपी मेर्ट वाले को मिले, तो अच्छे पुरुस को आकर पराप्त होता है, वो कहां रहता हो बगवान, 27 में सलोक में, रगवेद मंदल नमबर 9, और सुक्त नमबर 86 का 26 पड़ कम 27 में पागे हैं, इसमें इन्हों ने यह जो निराकार मानते थे बगवान को, अरवेद बता रहे हैं, वो है परमात्मा, परकास पुंच को, परमात्मा को, जो परमात्मा धू लोक के, तीसरे परष्ट पर विराजमान है, वहां रहता है, तीसरे एक सथान पर रहता है, धू लोक को, यानि उस तेजों में लोक, सत लोक के, एक सथान पर, तीसरे सथान पर आजमान है वहां रहता है जिर्शाकार के फुकर हो या बगवान जो हां बैठ़ा है आगे दिखाते हैं यहां रगवेद मंडल नम्बर 9-22 का रगवेद मंडल 9-22 और शुक्थ-22 और यहां देखें यहां इकासी मां समाफट भा यह बियासी मां सुरू हो जाता है इसका इसमें लिखा है कि जो सर्व उत्पादक प्रभू सब की उत्पती करने वाला प्रमेश्वर प्रकास रूप है इसका रहत है वो तेजों में रूप साकार है सद्गुनों की विरिष्टी करने वाला पापों का हरन करने वाला पाप नास करने वाला पाप अक्समा करने वाला है वो है राजेव, राजा के समान, राजेव, इसका आरत है राजा के समान आगे लिखा है, यह देखना, यह 279 परिश्ट पर पढ़ रहे हैं, को बरमत कर देगा, एक दूसरा परिश्ट दिखा दिया होगा, यह 270 दिखा होगा, यह देखो 270 है, यहां लिखा है, 82 का परला मनुस जैसा ही हुआ और वह है पिर्थवी आदी लोक लोकांत्रों के चारों और सब दैमान हो रहा है वह है वरनिय पुरुस को वरनिय वाने अच्छी आत्मा को सिरिष्ट पुरुस को जो दर्ड भगत है जो दर्ड भगत है उसको पवीतर करता हुआ प्राप्त होता है जैसे आदनिये दरमदास साहिब जी को दो दर्ड़ भकत थे उसके उसके बाद डगमग नीवे आदनिये मलुकदास साहिब जी को आदनिये दादू दास साहिब जी को आदनिये ग्रीब दास साहिब जी गाओं छुडानी जिला ज़्याना वाले को और आदनिये गीसा दास साहिब ज प्राप्त होता है व्रणिय पुरुष अच्छी आत्मा को, जिस परकार विदुत्मा ने आकासिय बिजली, सन्हे वाले सथानों को आधार बना कर प्राप्त होता है, देखो कितना सपष्ट किया है इनोंने, रेगवेद मंदल नम्बर नो और सुक्त नम्बर इकासी में कतिक क्लिएर कर दिया, कि वो प्रमात्मा राजा की तर्ह है, देखन जोगा है, राजा कारत है कि वो सक्ती सालि होता है मनूस धरसी ही है, राजा के समान है और साकार है देखन जोगा है, और वो अच्छी आत्मा को, वहाँ से चलकर आकर मिलता है, और, जो दर्ड भकत होते हैं, मिलता है ने को नहीं, जैसे आकास की बिजली, आकासी बिजली गिरती है, वो किसी वस्तू पर गिरती है, जहां उसका विसेश अट्रेक्शन बनता है, पुराने समय में जब काशी दातू, काशी दातू के बेले थाड़ी वया करते है पुराने, और उनको अगर वर्सा के दिन कासी के बरतनपै बिजली गिर जाती है, जब उसका सींयोग होता इसका सींयोग होता है, तो वहां आवस्था उसा को तुरन्त वह आकर के आठरेक्ट होती है, उसका आपकर खेच्छी आती है, उसी पर गिरती है उसको उठवा कर अंदर रख्वाजिया करते थी तो कहने का भाव ये है कि परमात्मा उस बिजली की तरह है जैसे वो अपने विशेश जिस पर वो आकरसन होता वहीं गिरती है ऐसी सथीती से परमात्मा उन दर्ड भकतों को आकर मिलता है जो मेलन जोगे हों जिनको वो उनसे आकरसित होता है ताकि ये मेरी आगे बढ़ा सके इस ग्यान को काल के जाल को हटा सके मेरे प्यारी आत्माओं तक ये संदेश पहुचा सके और उनका कि ये कर ले आँखे देखें जब भी ना मनून न बगवान मिल लेगा उनसे तक काल मिल लेगा जहाएं ये रह रहे हैं अब नुम में मंडल सुक्त ब्यासी का मंतर एक पढ़ लिया अब दो दिखाते हैं देखिएगा रेगवेद मंडल नमबर नौ सुक्त ब्यासी का हमने ये पढ़ लिया अब दो पढ़ते हैं वो प्रमातमा किस उदे से से आता है? हे प्रमातमन उपदेश करने की इच्छा से आप महापुरसों को प्राप्त होते हो, अच्छी आतमाओं को महानातमाओं को प्राप्त होते हो और आप अत्यंत गती सील पदारत के समान, हमारे अध्धात में की यगों को प्राप्त होते हो यानि अत्यंत गति सीलपदार्त के समान यानि जैसे बीजली चलती है बीजली जैसे गति से आप है और उपदेश करने के लिए आते हूं यहाँ पर सच्चा ग्यान देने के लिए आप कवीर देव हैं आप कवीर देव यह लखना था सरवज्य लख दिया आप यहां लिखना था आप कवीर देव हैं हम उसको कवीर साब कहते हैं आप कवीर साब हैं सुद सरूप हैं अब जैसे यह अभी आपको दिखा था जहां यजू लिखा हो तो यजूरवेद लिखना पड़ाएगा वहां पर वो इन्होंने किया भी है महरशी दान दने यजूरवेद के 37 मेधा है के पर्थम अंतर में यजू कारत यजूरवेद किया है तो यहां लिखना था वो कवीर देव है वो सुद सुरूप है हमारे पापों को हे दूर करके हे सोम हे अमर परमात्मा हम को सुख दे पनात्मो बेद पड़ें पर भेद न जान ये बात से प्राण अठारा बेद पड़ें पर भेद न जान गुरु बिन काहुन पाया ग्याना जो थो था बुछड़ मूड किसाना गुरु बिन बेद पड़ें जो प्राणी समझे न सार रहे अग्यानी ये अग्यानी रहें वेदों को पढ़ा कर तिर मेरे सीकों आगे इनका भी नहीं पता था अब जैसे वो परमातमा मनुश द्रश्य से दोगा राजा के समान देखन दोगा है और वहां से गती करका आता है जिन मापुरसों को मिलता है जिन मापुरसों ने मिला उन्ना बताया कवीर इजगोड वो कवीर देव कांसी में हम सुल्तानी ननकतारे दादू को उपदेश दिया जाद जुलाहा भेद न पाया वो कांसी माए कवीर होया आदनिये गरीबदास साहिब जी गाउं छोड़ानी जलद दिरवारे जिन को बगवान आकर मिले थे क्या कहते हैं गरीबदास साहिब ने फिर बताया है कि या दुनिया दा जीवन जूठा भूल गए मरजानेनू और सर्वेकलास साहिब की हरिया ए हरियानेनू वो परमातमा हरियाने माय गरीबदास जी दोसो अस्टी वरस पहले लगफग संद शत्रासव 1787 में लगबग टींसो वरस होगे संद शत्रासव 727 में परमातमा आए थे और संथारासषचेट मैं नसन 1966 में अरियाना और पंजाब अलग होए जब अरियाना अक्षेत्र का नाम पढ़ा था यू अरियाना प्रांथ बन्या था उस से भी कितने वर्स पहले 200-200 वर्स पहले परमात्मा ने लिख दिया बोल दिया था गरीवदा साहिब जिन का था कि हरी आये अरियाने नू उनके वचन से फिर यू हरियाना अक्षेत्र आज बनके रहा ताकि हम इस परमात्मा की वानी को समझा सकें अगर ये वानी दो से वर्स पहले बोलते सो वर्स पचास वर्स पहले से बोलते जब कुण से कहाए थे हरियाना था यह जब नाम निसान नहीं था तो यह हरियाना बन्वा है कि उसको बंदी छोड़ कहते हैं वो कबीर बंदी छोड़े देखना यह जुर्वेद यह वही जुर्वेद है महर सिद्धान सरस्वति द्वारानवादित प्रकास से के सारवजे सिक आरिये पर तिन दी सबाह दो बटा पांस महर सिद्धान बहुन कर रामदान नहीं दिली यह मेर सिद्धान सरस्वति करत यह वहीं से प्रकासी दे अब इस के अद्धाय नंबर पांस के और शलोक नंबर बटीस को आपको दिखाते हैं यह देखना पंचमो द्धाय पंचमा द्धाय यह जुर्वेद भासियम यह हैं पंतमध्याय का यह बटीसमा सलोक है बटीसमा इसमें क्या लिखा है उसीग असी कबीर अंगारी असी इसो कबीर को कबीर को कबीर अंगारी असी बंभारी असी बंभारी अवैसुर असी दोस्वान सुदन्यों असी और फिर यहां क्या दिखा है रत धामा सवर जोती अब इन कानवाद पढ़ेंगे हे जगदीश्वर जिस क कारण आप कांटी माने हैं, अंगारी माने खोटे चलन के जीवों के सत्रू, अंगारी माने पापों के सत्रू, अरी माने सत्रू, अग माने पाप, पापों के सत्रू, पाप नासक, पापों का नास करने वाले कवीर, या लख जा कवीर, ये कवीर देव, ये देखो, कवीर, हम आप बंधनों के सत्रू, अरी माने सत्रू, बंभ बंधन, आप बंधी छोड़ हैं, बंधनों के सत्रू, बंधी छोड़, हम उसको बंधी छोड़ केते हैं, और आप रत धामा, शवर जोती, सवर जोती माने स्वेम परकासित लोक में लोक है कौन सा रित धामा सत धाम युक्त असी माने है रित माने सत ये लखे रहे हैं खुद अर्थ रित माने सत अर्धाम का अर्धाम लख दिया हम लोक कह दें आप सत लोक मैं रहने वाले हो आप सत लोग वासी हो, सत लोग में रहने वाले हो रित धामा, रेद बताते हैं कि भुर्वा अथमा घोर पाप का भी नास कर देता है, यह देखिएगा जुरूए, और इसको अनवादमी, इस दानत जी ने करख़ा है, इसने परकास से कहा है, सहरवादेसी कारिये, परतीनी ज सबाद दो बटा पांच महरिशी दानद भावन राम डिला मैदा नहीं दिली से मुद्र के प्रिंस साफसेट प्रिंटर्ज पंदरा सो दस पटोदी हाउस दरियागन नहीं दिली से और महरिशी दान सरस्वती करते इसका अनवाद किया है सेमें यही द नोट रास्व दा वीदाज यह वेदों का लिक्क नहीं है वेदों का अनवाद करता है महरिशी दान जालन ली अनवाद में भी इसने यह देखिएगा आठने द्याय का तेर्मा मंत्र यह अध्धाय आठ यह दुर्वेथ अश्टमा अध्धाय 241 प्रिष्ट पर यहां पर है यह तेर्मा मंत्र और इसका अन्वाद इन्हों ने किया है यहां पर 242 प्रिष्ट पर यह दुर्वेथ यह 242 प्रिष्ट पर यह अर्थ है हे सब के उपकार करने वाले मत्र आप यह मत्र कार्थ इसने उड़धाने के लिए लिए लिखा या परमेश्वर के लिए है इसने सत्यार परकास में खुद का है पर्थमद्याय मैं कि सब का सब के उपकार करने वाले प्रमेश्वर, दान देने वाले के अप्रहद के विनाश करने वाले हो, यानि जो दान देता है उसके प्रहर्द में जो पाप हैं उनका नाश कर देते हो, यानि कुछ ऐसे पाप हैं जो दान से नश्ट होते हैं, कुछ ऐसे पाप हैं जो अपने शेवा से साफ होते हैं, कुछ ऐसे पाप हैं सवध्धाय से साफ होते हैं, नास होते हैं, कुछ ऐसे पाप हैं जो सतनाम से ही, जो किसी से भी ना हो फिर सतनाम से होते हैं, तो यहां के विनास करने वाले हो अक्समा करने वाले हो और पिता के किये हुए विरोधाचरन के अच्छे परकार हरने वाले हो नास करने वाले हो क्योंकि एवजनमाने नास करना और आतम करते से अपने किये हुए एनसमाने पाप के एवजनमाने दूर करने वाले हो नास करने वाले हो ए एनसे एनसे अध्रम के अध्रम के यानि घोर पाप के नास करने हारे हो और जानता हुआ मैं कुछ भी अध्रमाचन किया करता हूँ वा करूँ किया करता हूँ वा करूँ वेत कहते हैं पहले जो कर चुके और अब कर रहा हूँ और अगए भी जो करूंगा, अंजान पने में, तो जो कुछ भी किया करता हूं, करूं। उस सब का, एनस से माने पाप का, दोस्ट आचर नहीं है। सकते इसकों पढ़ सकते हैं संस्क्रitt को कि ना गरी लिपी है एनिस हमाने पाप है तो कहते हैं उस सर्वसे मादम्हाने सब एन्से माने पाप के एवैजनम्हानेन, नाश करने वाले आप हैं, प्रमात्मा कहा करते थे, गुरु बिन बेद पड़ है जो प्राणी समझे न सार रहे अग्यानी दर्शकों यह स्पष्ट हो गया है कि भगवान श्री कृष्ण सर्वोच अविनाशी परमात्मा नहीं है वास्तव में पूर्ण परमात्मा केवल कबीर साहेब जी ही है जिनका उलेक हमारे वेदों में मिलता है आपको बता दें लगभग 600 वर्ष पूर्व काशी के लहरतारा तालाब में एक कमल के फूल पर कबीर साहेब जी शिशु रूप में प्रकट हुए थे और मगहर वर्तमान जिलासंत कबीर नगर से सशरीड अपने निजधाम सतलोक को चले गए थे इस घटना की यादगारें आज भी मौजूद हैं जिससे पूर्णतह सिद्ध होता है कि कबीर साहेब जी न तो मृत्यू के अधीन है और नहीं किसी प्रकार के जन्म मृत्यू के चक्र में बंधे हैं अर्थात वे इन सबसे बिलकुल परे हैं सवाल नंबर पांच और नच क्या लाब प्राप्ति और मुक्ति के लिए हरे राम हरे कृष्ण ओम भगवते वासुदेवाए नम और ओम क्लीन कृष्णाय नम जैसे मंत्रों के जाप से साधक को वास्तविक लाब और मुक्ति प्राप्त हो सकती है वर्तमान समय में पूरा हिंदु धर्म हरे राम हरे कृष्ण, ओम नमो भगवते वासु देवाए और राधे राधे जैसे मंत्रों का जाप कर रहा है ये मंत्र हिंदु धर्म गुरूओं, कथावाचकों, शंकराचारियों और मंडलेश्वरों द्वारा मनमाने धंग से प्रतिपादित किये गए हैं लेकिन ध्यान देने वाली बात ये है कि इन मंत्रों का प्रमाण न तो वेदों में मिलता है और नहीं श्रीमत भगवत गीता में गीता जी के सोड में दाय के 23 में स्लोक में लिखा है कि सास्त्र विधी को टाग कर जो मनमाना आच्रन करते हैं उनकी ने तो गती होती है ने कोई सुख प्राप्त होता है ने उनकी कोई सिधी प्राप्त होती है यूजलेस गीता जी दाय नमर 16 के स्लोक 24 में तुरंट का है कि इससे तेरे लिए अरजुन कर्टव और एकर्टव की विश्था में सदगरंथ ही परमान है किसी की दंद कता पर मत विश्वास करना जो अपने सदगरंथों में लिखे है उसी में वे ओफ वरसिप सही है फाइनल है अब जैसे ये श्री कर्शन जी के पुजारी पुईतरी इंदू दरम जी दिने भी पुन्यात्मा है अब गीता जी को शिरोदारिय मानते है और नाम जबते है Εरे राम, अरे कर्शन रादेरा जेसे आमेला दे ओम नमासवाय, ओम भागमते वासुदे अब नम आवह ंनम आ ये पता नहीं कितने मुन्तर बना रखे गीता जी में है कोई मन्तर ऐसा गीता जी में final फैसलाक रख्या है गीता जी दैनमराठ के slok नमर 13 में कहा के ओम इती एककसरम बरम विवारन मामनु समरन ये परियाती तजन देहन सहिएती परमाम गती मुझबरम का माम बरम मुझबरम का क्यों ओम इती एककसरम ये ओम एककसर है nothing else और कुछ नहीं उचारन करके सिमन करता हुआ जो अन्तिम स्मास तक सरी छोड़ने तक इसका सिमन करता हुआ छोड़ कर दाता है या प्रियाती तजन्देहम सहयाती परमामगती वो परमगती को पराप्त होता है ओम से मिलने वाली परमगती ओम से मिलने वाली सिरेष्ट गती कौन सी है बरम लोग पराप्ती क्योंकि ओम बरम का मंतर है गीता जिदैन नमर साथ के स्लोक नमर अठारा मैं गीता ग्यान दाता बरम स्री कर्शन जी मैं बोल रहा है वो कह रहा है कि मेरी गतीम है ये उद्दार आत्मा है तो अथी लेकिन ये मेरे वाली गतीम ही आश्रीत रही ओम से मिलने वाली जो सुईदा है मोक सह जितना कहते हैं यो तो विर्थ है गतीम है अनूतम है अनूतम क्यों है क्योंकि गीता ग्यान दाता स्विम कह रहा है चौते दाय के पांस में और नौ में सलोक में दूसरे दाय के बार में सलोक में दस में दाय के दूसरे सलोक में अर्जुन तेरे और मेरे बहुत जनम हो चुके हैं तू नहीं जानता में जानता हूं तो इससे से दाय के जनम मरतू बिरम की भी और पुजारी भी फिर जिए दुखी जनम और मिर्तू जैसा दुख नहीं पर च्वी पर इसलिए गीता ग्यान दाता अठार में दाय के बैसेट में सलोक में कहदार दून दूसर वबाओं से उस परमिस्वर की सन्वजा उसकी किरपा से तुपरम स्यानती को और सनातन परम धाम को प्राप्त होगा अब उन्हे अत्मों सत्र में दैके तेईस में सलोक में गीता जीम है सपष्ट किया है कि उस सचीदा नंद गन ब्रम की पूजा यानि तत ब्रम उस परम अक्सर ब्रम की साधना का तीन मंतर का जाब है उसको प्राप्ती का ओम तत सत ओम ब्रम का सरपुरस भी कहते हैं इस ब्रम को और तत अक्सर पुरस का वो संकेतिक है और सत जो है या परम अक दूरी करनी है इन तिन्यों की साधना से ही प्रमादमा प्रापती सतलोग प्रापती होगी ओम और तत संकेतिक है ये दोनों मिलके दो अक्षर का सतनाम बनता है और तीसरा वो सार नाम है जो सत कहा है गीता जिद्धा 17 के सलोक 23 में तो कहने का भाऊ ये है कि हम सादना करने का खूब कोसिश की हमने अप पढ़ है गीता नाम ले ले करसन करसन अरे राज डे राज कई बात यह बालकों का खेल बिना रख रहा है भगवान की तरफ जरा भी धान ने दिया गीता जी मैं कहीं है मंत्र हरजाब किस लिए कर रहे हैं प्रमात्मा का विधान है यह हमने गीता जी के अतिरिक्त वेदों के अतिरिक्त किसी की भी आदेश की पालना नहीं करनी है यदि हम प्रमात्मा के विधान के विरुद किसी की आग्या का पालन करके साधना करते हैं तो वो सास्तर भी दीक होता है का मनमा नाचल भी दर्शकों शास्तरों के अनुसार पूर्ण संत द्वारा दिये गए नाम के जाप से ही साधक को लाभ और मोक्ष प्राप्त हो सकता है वर्तमान में शास्त्रों में वर्नित भक्ति क्रियाएं और मंत्र प्रदान करने वाले एकमात्र पूर्ण संत सतागुरु रामपाल जी महाराज हैं। तो आईए अब जान लेते हैं वे कौन से मंत्र हैं जो साधक को लाभ और मोक्ष की प्राप्ति में सहायक हैं। अब सत्र में जायके गीता जी के तेइसे स्लोक में कहा है कि उस सचीदा नंद घनबर्म के पाने का तीन मंत्र का जाप का नर्देश है नठींग एल्स नर्देश माने नठींग और कुछ निरसींपल ओन्ली डारेक्शन ये देखिएगा। शत्रमे जाय کا और तैइस मासलोग शिरीमद्भगत जीता butamnastati7 सत्रमे का व् 2 परकार का सकी दानद गन परमपरम का मंतर कहा है अब सचीदानन्द घंपरम परम अक्सर परम का मंतर ओम तत सत उसको पाने का ओम तो पुनात्मों सीधा है बरम अक्सर पुरुष का और जो तत है वो अक्सर पुरुष का और सत है ये परम अक्सर पुरुष का ये भी कोड वर्ड है सांकेटिक सब्द है ओम और तत्थ, जो सांकेतिक सब्ध है, वो दोनों मिलकर ये सतनाम बनता है दो अक्षर का और जिसका भी आज तक मोक्स वहाउन मापरोसो ने इस सतनाम का जाब किया है और जो सत्थ है, वो सारनाम की तरफ संकेत है, वो भी कोई अन्य मंतर है वो संकेती कोड बर निश्डास के पास है इस पर विश्वला में किसी के पास है श्रीमत भागवत गीता में यह पुष्टी की गई है कि बिना सच्चे गुरू की शरण लिए कोई भी मंत्र जाप अधूरा है और उससे मोक्ष की प्राप्ति संभव नहीं है इसलिए जो साधक सची मुक्ती और वास्तविक लाब की इच्छा रखते हैं उन्हें सर्व प्रथम सच्चे गुरू की शरण में जाना चाहिए और शास्त्रों के अनुसार सत्य साधना का मार्ग दर्शन प्राप्त करना चाहिए केवल सच्चे गुरू से प्राप्त नाम का जाप ही मुक्ती की प्राप्ती संभव कर सकता है अन्यथा साधक के प्रयास निरर्थक रह जाते हैं तो दर्शकों इस स्पेशल एपिसोड देखने के बाद आपको स्पष्ठ हो गया होगा कि जन्माष्टमी मनाना सिर्फ एक मनमानी लोक परंपरा है और इस दिन की जाने वाली धार में क्रियाएं भी व्यर्थ की साधनाएं हैं जिन से साधक को कोई लाभ नहीं मिल सकता भगवान श्री कृष्ण अपने भक्तों के प्रारब्ध के कर्म भी नहीं काट सकते इसलिए उन्हें समर्थ शक्ती नहीं कहा जा सकता सर्वशक्तिमान परमात्मा तो केवल कबीर साहिब जी है जिनकी सताभक्ति वर्तमान में जगत गुरु तत्वदर्शी संत राम पाल जी महराज द्वारा बताई जा रही है आप सभी से निवेदन है कि संत राम पाल जी महराज का ज्यान समझ कर नाम उपदेश ग्रहन करें और अपने अनमोल मानव जीवन को सुखमय बनाएं तथा अपना कल्यान करवाएं आइए अभमुन श्रग्धालों के अनुभव जानते हैं जो जगत गुरु तत्वदर्शी संत राम पाल जी महराज जी से दिक्षप्राप्त कर चुके हैं तथा उनके द्वारा बताए गए भक्ती मार्क पर चल रहे हैं आइए अब सुनते हैं संत राम पाल जी महराज जी से नाम दीक्षा लेकर सत भक्ती करके अदभुत लाभ प्राप्त करने वाले अनुयाईयों के विचार इस दुनिया में जब तक इनसान सचे ग्यान से वंचित रहता है तब तक वह अंध विश्वास और गलत धारणाओं के जाल में फंसा रहता है इनसान अपने दुखों का अंध ढूंडने के लिए न जाने कितने रास्ते अपनाता है पर समाधान कहीं दिखाई नहीं देता आज हम आपको एक ऐसे ही व्यक्ति की कहानी सुनाने जा रहे हैं जिन्होंने वर्षों तक इसी भटकाव और अंधकार में जीवन बिताया है यह कहानी है आजमगड उत्तर प्रदेश के चंद्रजीत प्रजापती की इन्हेंने कई साल तक पारंपरिक पूजा साधनाएं की बहुत जगहों पर धक्के खाए और प्रेत बाधाओं से परेशान रहे प्रेत बाधा के कारणवश ही एक भयानक दुरघटना में इनके पिता जी की मृत्यु भी हो गई इनके जीवन में एक बड़ा मोड तब आया जब इन्हें तत्वदर्शी संत रामपाल जी महाराज जी द्वारा लिखित पवित्र पुस्तक ज्यान गंगा मिली इस पुस्तक को पढ़ने के बाद इनके जीवन की दिशा बदल गई चंदरजीत जी ने अपने शारीरिक रोग के इलाज के लिए कई अस्पतालों का चक्कर लगाया लेकिन कोई भी इलाज कारगर साबित नहीं हुआ अंतता इन्होंने संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा ली और चमतकारिक रूप से 12 साल पुरानी बवासीर ठीक हो गई और 25 साल पुरानी भूत बाधा जिससे ये बेहत परेशान थे वो भी संत जी की कृपा से समाप्त हो गई तो आईए सुनते हैं चंदरजीत प्रजापती की दुख भरी कहानी इनहीं की जुबानी संतरामपाल जी महाराज से नाम दिक्षा आपने कम ली? सर हमने संतरामपाल जी महाराज से नाम दिक्षा सन 2012 मिली सर संतरामपाल जी महाराज से नाम दिक्षा लेने से पहले आप क्या वक्ती सादनाए करते थे? जी हमेशे नकली पंथों से जुड़े हुए थे और सभी देवी देवताओं की भक्ति क्या करते थे जिससे हमको कोई लाब नहीं हुआ सर जो भक्ति साधना है आप करते थे इनसे आपको क्या लाब मिले सर उनसे तो हमें कोई खास लाब नहीं मिला हमारा नुकसान ही होता गया और इतना नुकसान हो गया कि उसमें हमारे पिता जी का एक्सिडेंट भी हो गया और घर में जगड़े जंजट भी होने लगे और सबसे ज्यादा नुकसान हमारा यह हुआ कि हमारी तबियत पूरा खराब हो गई शरूस साधना करते करते और हम अग्यानी गुरूओं के पास पड़े रहे इधर उधर भटकते रहे कहीं हमें कोई सही मारग नहीं मिला और हमें ऐसे ऐसे भी गुरू संत मिले हैं जो लोकल होते चलते फिरते रहते हैं हमें जो जहां बताए हम वहां गए एक ने हमें बताया कि रात के बारे बज़े आप तर्वेणी पे चले जाओ इलाबाद बारे बज़े के और दो बज़े के बीच में आप वहां रात को असनान कर लेना आपके सारे पाप धुल जाएंगे जितने भी भीट बैताल चले जाएंगे फिर भी हम वहां गए वो भी क्रिया हमने किया उससे भी हमें कोई लाब नहीं मिला एक ने हमें बताया कि आप हनुमान चली साप पढ़ा करो सुबह साम वो भी हम नित करते रहे और कम से कम दस बारे साल लगातार किये उससे भी हमें कोई लाब नहीं मिला एक ने बताया आप मैहर दे भी चले जाओ हम वहां भी गए दर्सन भी किये पुरे परिवार के साथ में गए सर हमें भी वहां से कोई लाब नहीं मिला ऐसे हमने बहुत जगे धके खा लिये फिर भी हमें कोई लाब नहीं मिला और सर हमारे भूत परेत की ज़्यादा परिसानी थी भूतों ने हमें परिसान बहुत कर रखा था और हमारे पूरे परिवार को परसान कर रखा था कभी हमारी तबियत खराब होती है तो कभी बच्चों की कभी हमारे धरम पत्नी की कभी मा की कभी पिता जी की और भुतों ने ही हमारे पिता जी को एक्सीडेंट में मरवा दिया जितने भी संत गुरु हमें नकली मिले, इन लोगों से जो भी हमें ग्यान बताया, मंतर दिया, इनसे हमें कोई भी लाब नहीं मिला और हम दलदल में भटकते चले गए, धंसते चले गए जी ये तो प्रमातमा का ही चमतकार है, बहुत अध्भूत खेल हुगा हमारे साथ, एक बार हम ट्रेन में सफर कर रहे थे, गुजराज से, अपने उत्तर परदेस आजम गड़ में आ रहे थे, घर पे, तब ये था हमारी बहुत खराब थी, हम सोचे अब हमारे पास कोई रास्ता नहीं है, कोई पुन्ना आत्मा था, बोलता, दस रुपे में ग्यान ले लीजिए, दस रुपे में ग्यान लेजिए, लेकिन उस डिब्बे में कोई भी ओ दस रुपे की एकी पुष्टक थी उस आत्मा के पास, कोई लेने के लिए तैयार नहीं हुआ, हम भी हाथ में लेके उसको वापस दे दिए, वापस दे देने के बाद हम बोले, भाई, यसे ही सब पाखंडी हैं, ये बात है, वो बात हमने भी बला बुरा कहा, हम परमात्मा से प्रार्तना भी करते हैं कुछ गल्ती का हमें छमा करना माली, फिर जब वो भगत उतरने लगा, बोला, इसमें कोई अच्छी आत्मा नहीं है, सब के सब ऐसे ही हैं, फिर उतरते उतर बोला आपका उधार हो जाएगा, इतना बोलते ही, हो फिर पता नहीं कहाँ गायब हो गया, हमें दिखाई वही नहीं आई दिया, गारी खड़ी थी, फिर भी हम खोशते रहे, कहां गया, कहां गया, हो हमें कहीं नहीं मिला, ओ ग्यान कंगा किताब हमको मिली थी 2010 में, और प तो पढ़ते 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 हमारी तबियत इतनी सीरियस हो गई कि हमको बीच्चू हास्पीटल बनारस जाना पड़ा, वहां जाने के बाद डाक्टर ने बोला कि आपका कोई इलाज नहीं है, 32-32 रुपे कि हमारी जांच भी करवाई, भारी भारी टेस्ट भी करवाएं, और हम गुजरात में भी रहते हैं, वहां भी हमको मौरवी जिले में भी दिखाया गया, राज कोट में भी दिखाया गया, बड़े बड़े डॉक्टर ने से दिखाया गया, लेकिन हमारा समाधान कहीं नहीं हुआ, वो किताब को लेके हम घर से निरास होके, मैं बुला की अ ममारी मिरत्व निश्चित है उस किताब को लेके अड्रेस को लेके हम फोन करके सतलोक आसरम बरवाला जिरा हिसार में हम पहुँचे अंदर गए अंदर जाते ही हमको मालिक से नामदान मिला तो फिर संत रहांपाल जी महाराज से नामदिक्षा लेनी के बाद आपको क्या था फिर उन्हीं डॉक्टरों ने दुबारा जब दिखाने गए तो बोला यह ज्यादा हो चुका है अब यह चूब बनारस चले जाओ वहां भी हमने दिखाया तो हां के डॉक्टरों ने हमें मना कर दिया हमारा छोटा भाई भी गया था उससे बोल दिया कि भाई इनका बिमारी था भगंदर का बवासीर का और हमारी यहांते भी खराब हो चुकी थी और लीबर भी कमजोड हो चुका था हम दिनों पर दिन आधी रोटी भी खाने लगे थे पानी भी ठीक से नहीं पी पा रहे थे और कुछ काम भी नहीं कर पा रहे थे सर बियच्चू से मुझे डॉक्टरों ने वापस भेद दिया था तो गुरुजी से नाम लेने के बाद मेरे को बिना दवाई बिना कोई टोबलेट ना कोई जाड़ फूक मात्र नाम लेने से गुरुजी का परमात्मा का नाम लेने से संतरामपाल जी महराज जो देते हैं जो दिक्षा देते हैं उसके मंतर से कोई भी रूग मेरा पेट का जो बीमारी था आथ एक तरफ की खराब हो चुकी थी पूरी खराब हो चुकी थी डॉक्टरों ने बोला था जो भगंदर की बीमारी थी वो भी हो पूरा एकदम जो और पे थी बोला कोई इलाजी नहीं है पूरा आपका गुद्दा काट के निकालना पड़ेगा और लीवर में भी प्रोब्लम था ये सब बीमारी जो मुझे इतने सालों से परिसान की थी दस बारे सालों से और मैं मिर्चा भी बिलकुल नहीं खा पा रहा था आज भी मेरे परिवार इसके गवा हैं ये परिवार मेरा पूरा गाँ गवा है जितने भी भगत हैं आजमगड के सब लग भग मेरे से मिले हैं जानते भी हैं मुझे पहचानते भी हैं वो भी जानते हैं कि भगट ठीक हो गया है तो सद्गुरू रामपाल जी महराज के सरण में आने से मेरे इतने कष्ट और चोष साल से थी और उसमें मेरे पिता जी की भी मिर्ट भी हो गई और घर में भी सब बिमार बहुत रहते थे हमारे बच्चे भी हमारे भक्तमती भी और हम ज्यादा उन्हीं के वज़े से बिमार रहते थे जहां जाओ जाओ जाड़ फुक करवाने हो वो ये बताता है कोई जि है ले लेकर पैसे हमें खाली गिराते चले जाते हैं और वो सब बीमारी से जूजते जूजते हमें जब गुरु जी का मंतर परमातमा कबीर साहब संतरामपाल जी महराज के रूप में आये हुए हैं उनसे नाम दिख्चा लिया तो ए सारी समिशे हमारी भूतों-पुरेतों कि चुटकी में परमातमा ने दूर कर दिया, आज हमारा सरीर पुरा फुला हुआ है, हम खुश है, पुरा परिवार हमारा सुखी है, और पूरे परिवार सहीत हम संत्रामपाल जी महराज के सरण में हैं, हमें आज कोई दुख नहीं है, ना कोई दवाई लेते हैं, ना कोई ख आपको बारा साल से बावासीर की बीमारी थी, आपने इलाज भी कराया, आपको भगंदर हो गया, आपका गुरदा भी खराब था, लीवर भी कमजोर था, आप में बीमारिया भीमारिया थी, डॉक्टर ने आपको मना कर दिया था, कि आपको घर ले जाया जाए और सेवा करें फिर आप संत्रामपाल जी महाराज की संड में आए संत्रामपाल जी महाराज ने आपको इन बीमारियों से छुटकारा दिलाया और जो आपको 25 साल से बूत प्रेत की समस्या थी जिसकी वज़े से आपके पिताजी की मिर्ती हो गई थी, उससे भी संत्रामपाल जी महाराज ने आपको छुटकारा दिलाया, इस बात का गवा आपका पूरा गाउ है, तो जो सरदालू आपको टीवी पर देख रहा हैं, आप उन लोगों को क्या संदेज देना चाहते हैं, क् और ऐसे ऐसे गुरूओं के पास जाके अपना मूल जीवन जो गवा रहे हैं, हमने भी बहुत भटका है, बहुत जगे जगे हमने गए हैं, हमें जो जहां बताया है, वहां गए हैं, हमें कोई बताया कि आप दौरिका चले जाओ, हम दौरिका भी गए हैं, कोई बताया सोब पे चले जाओ, संगम में, इलाबाद, वहां भी हमने रात को भी गए हैं, ऐसे ऐसे हम बहुत परमान बताते हैं, बिहार हम गया में भी गए हैं, कोई बताता बैज ना चले जाओ, आपकी सारी समयस्या दूर हो जाएगी, रात रात भर हम से कोई कोई संत ऐसे मिले हैं, जो ज होगा और आप लोगों से हम परार्थना करते हैं कि आप सास्त्रों को पहले साथ गुरु रामपाल जी महराज जो हैं इनके किताबों को पढ़uir देखिये समझ एसास्त्रों से मिलाईए फिर आफ देखिये और टीवी पे भी आप आप देखते हैं कि रोज चैनल पे परमातमा सद्गुरू रामपाल जी महराज का ससंग आता है उस पे आप देखके विश्वास कीजिए जैसे हमारे रोग ठीक होए हैं आप लोगों का भी ठीक हो सकता है परमातमा सब पे दया करते हैं आप पे भी करेंगे और इधर उधर भ संद्रामपाल जी महराज से नामदिक्षा कैसे ली जा सकती है सर सद्गुरू रामपाल जी महराज का ससंग बहुत टीवी चैनलों पे आता है जैसे मुझे याद है कि सैनल है उसके नीचे पट्टी आती है उस पे बहुत सारे नमर लिखे होते हैं उन नमरों को आप मिला के आप अपने ही जिले में नदी की जहां सेंटर बने है परमात्मा सत्गुरू रामपाल जी महराज का वहां संपर करके आप वहीं से नाम दिक्षा प्राप्त कर सकते हैं घर बैठे आप भक्ती कर सकते हैं, सारे सुक प्रमात्मा आपको देंगे, नाम दिख्छा लें और अपना कल्यान कराएं धन्यवाद सर, सत्साहिए आप सुन रहे थे जकतकुरू तत्वदर्शी संतरामपालजी महराजी के मंगल प्रवचन अधिक जानकारी के लिए विजिट कीजिए हमारे वेबसाइट www.jakatgururampal.org संतरामपालजी महराजी के शुब आशिवात से पूरे विश्व भर में 500 से भी जादा नाम दिख्षा केंदर हैं जिन पर संतरामपालजी महराजी द्वारा ओनलाइन निशुल नाम दिख्षा दी जा रही है अपने नस्दी की नाम दिख्षा केंदर का पता करने के लिए संपर्क करें 8222 880541